Hello and welcome back to Competition Community. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC, CGL and CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज हम प्रैक्टिस सेशन Part - 2 में maths में आज डिस्कस करेंगे SSC CGL 2020 के टीयर 1 का एक और मॉडल सेट। तो 2020 का टीयर 1 का मॉडल सेट है ये, ठीक है। तो previous year questions आपके साथ हम डिस्कस कर रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया 25 क्वेश्चन यहां पर मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ, जो कि 13 अगस्त को हुआ था पिछले साल। शिफ्ट 3 का पेपर है, 3 बजे से 4 बजे के बीच में जो शिफ्ट हुआ था उसमें आपका जो questions पूछे गए थे वो डायरेक्टली हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट जो कोर्स है वो आपको प्रोवाइड कराया जा चुका है। और अब यहाँ पर हम प्रैक्टिस सेशंस डिस्कस कर रहे हैं। प्रैक्टिस सेशन का डिजाइन भी इस तरीके से है कि दो सेट हम लोग यहाँ पर प्रीवियस ईयर का SSC CGL का डिस्कस करेंगे, दो सेट SSC CHSL का भी डिस्कस करेंगे, फिर कुछ questions जो है हम लोग ने जो क्रिएट किया है प्रैक्टिस सेशन वो भी आपके साथ डिस्कस होगा, ठीक है। आशा करता हूं कि फर्स्ट वीडियो आपने पूरा का पूरा देखा होगा और इससे आपको का-, काफी फायदा भी मिला होगा। और ये Part - 2 वीडियो है जिसमें कि हम अब प्रैक्टिस सेशन में previous year question SSC CGL का डिस्कस करने वाले हैं और काफी कम समय बचा है, हार्डली एक हफ्ते का समय बचा हुआ है। आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे और इन्हीं कुछ प्रैक्टिस सेशन से जो है आपका स्कोर बूस्ट होगा लास्ट मोमेंट में। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल देखेंगे यहां से। तो यहां पर दिया हुआ है a man and a woman working together can do a work in 66 days. The ratio of the their working efficiency is three to two. In how many days 6 men and 2 women can work, can do the work working together for the same work. तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर सिंपल सी बात है कि यहाँ पर एम वन डी वन वाला फॉर्मूला आपको लगाना है। M one D one by W one जो होता है ये M two D two by W two होगा। डायरेक्टली आपको एक मैन और एक वुमेन का जो एफिशिएंसी है दिया हुआ है कि एक मैन एक दिन में 3 कार्य करता है तो एक वुमेन एक दिन में 2 कार्य करती है। तो टाइम एंड वर्क वाले वीडियो में हमने देखा था जब भी इस प्रकार का प्रश्न होता है तो पहले आपको एफिशिएंसी निकालना होता है, लेकिन सवाल में तो पहले ही आपको अनुपात दिया हुआ है, तो यहाँ कुछ नया आपको करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आप इस फॉर्मूले को लगा सकते हैं। तो सवाल में दिया है कि जब एक मैन और एक वुमेन मिलकर काम करें, एक मैन और एक वुमेन जब मिलकर काम करते हैं तो काम कितने दिन में होता है, तो सिक्सटी सिक्सटी सिक्स डेज में होता है। जितना काम कर रहे हैं उतना ही कार्य, ये अगर डब्ल्यू वन कार्य कर रहे हैं तो उतना ही कार्य 6 मैन और 2 वुमेन, 6 मैन और 2 वुमेन मिलकर जब इसको कार्य कर, करें तो यहां पर कितने दिनों में काम कंप्लीट होगा आपको निकालने को बोला गया है। अब वही कार्य हो रहा है तो जितना कार्य यहां था उतना कार्य यहां था, तो आप यहां पर इस डब्ल्यू को लिखें ना लिखें बात एक ही है, और इसी फॉर्मूले के तहत चेन रूल के तहत डायरेक्टली आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चेन रूल आप सभी को याद होगा, हमने टाइम एंड वर्क के सेशन में अच्छे से इसको डिटेल में डिस्कस किया है, इसी के तहत ये सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए 3, जहां जहां एम दिख रहा है वहां वहां 3 डाल देंगे, जहां जहां डब्ल्यू दिख रहा है वहां वहां 2 डाल देंगे। तो मैंने आपको ऐसे भी सवाल दिखाए हैं जहां पर कि ये नहीं दिया रहता, तो पहला स्टेप रहता है कि आप एफिशिएंसी निकालें। यहां तो सवाल में डायरेक्टली एफिशिएंसी दिया है, तो एक स्टेप हमारा कम हो गया यहाँ पर। अब यहाँ इसमें 3 प्लस 2 डालेंगे तो 5 हो जाएगा, 5 मल्टीप्लाइड बाय 66।
इसमें अगर तीन डालोगे तो बनेगा अट्ठारह, इसमें अगर दो बना डालोगे तो बनेगा चार, अट्ठारह प्लस चार कितना हो गया बाईस, और मल्टीप्लाइड बाय डी टू। बाईस जो है इसको तीन बार काटेगा, तीन मल्टीप्लाइड बाय पांच जो है डी टू बराबर हो जाएगा पंद्रह, फिफ्टीन डेज। फिफ्टीन डेज में जो है काम पूरा हो जाएगा। ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए सिंप्लीफिकेशन के ऊपर आधारित प्रश्न है और सिंप्लीफिकेशन का एक सवाल आता है। मैंने आपको स्टार्टिंग में जब हम कोर्स को स्टार्ट कर रहे थे तो पहले ही आपको बता के रखा था कि कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन आते हैं। आप लोग यहां पर खुद से भी एनालिसिस कर सकते हैं कि कितने सवाल आ रहे हैं। ठीक है, देखिए यहां पर अब आपको पता है वी बॉडमास का रूल, वी बॉडमास। तो वी बॉडमास में ये आपका प्रायोरिटी होता है, पहले विनिकुलम, फिर बॉड यानी बी का मतलब ब्रैकेट, फिर ओ का मतलब ऑफ, फिर डी का मतलब डिवीजन, मल्टीप्लीकेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, इस तरीके से होता है। तो सबसे पहले ब्रैकेट्स को सॉल्व करना होगा। आपको दिख रहा होगा डिवीजन के आगे एक ब्रैकेट है, तो सबसे पहले आखिरी वाले ब्रैकेट से स्टार्ट करते हैं। तो तीन नौ डिवीजन को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करोगे तो वन बाय थ्री आएगा, मल्टीप्लाइड बाय टू। ठीक है, तो तीन से काटने पर यह बन गया तीन, मतलब कि इसका टोटल वैल्यू जो है इस लास्ट वाले ब्रैकेट का ये है सिक्स, इस आखिरी ब्रैकेट का वैल्यू क्या है सिक्स है। ठीक है, तो लास्ट ब्रैकेट का वैल्यू हमने निकाल दिया। इसके पीछे आप देखेंगे तो एक स्क्वायर ब्रैकेट और दिख रहा है, इस स्क्वायर ब्रैकेट को यहां से स्टार्ट किया गया, यहां पर एंड हो रहा है। तो पूरे के पूरे स्क्वायर ब्रैकेट की मैं बात करूं तो इसका वैल्यू क्या क्या है, तो ग्यारह डिवाइडेड बाय चार ऑफ, इसके बाद फिर एक और करली ब्रैकेट है, इस करली ब्रैकेट में देखा जाए तो तीन मल्टीप्लाइड बाय दो माइनस ऑफ तीन माइनस आठ के अंदर छोटा ब्रैकेट। तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि ब्रैकेट के अंदर भी प्रायोरिटी होती है। सबसे पहले ओपन ब्रैकेट, फिर करली ब्रैकेट, फिर बाद में स्क्वायर ब्रैकेट आता है। तो ओपन ब्रैकेट पे आप देख रहे हैं यहाँ पर सबसे पहले क्या है, तीन माइनस का आठ। तो आपको पहले ये सॉल्व करना होगा, होगा माइनस पांच, माइनस ऑफ माइनस पांच, मतलब यहां पर प्लस का पांच आ जाएगा। और जैसे ही आपको दिख रहा है ये तीन इंटू दो है तो छह हो गया, छह प्लस दो, अब करली ब्रैकेट सॉल्व होगा तो छह प्लस दो यानी कितना, तो ये हो गया ग्यारह। ठीक है, तो करली ब्रैकेट का वैल्यू आ गया ग्यारह। अब आपको पता है कि डिवीजन और ऑफ में पहले ऑफ होता है, मतलब जब आप इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो 44 बनेगा, ये वाला वैल्यू बन जाएगा चौवालीस, फोर्टी फोर, और उसके बाद डिवाइड करेंगे तो मल्टीप्लीकेशन में इसका वैल्यू आ जाएगा, मल्टीप्लीकेशन में इसका वैल्यू जो है ये बन जाएगा वन बाय फोर्टी फोर। ग्यारह से काटने पर ये बन रहा है चार, मतलब कि कुल मिला के ये जो बड़ा सा ब्रैकेट दिख रहा है स्क्वायर ब्रैकेट, इस स्क्वायर ब्रैकेट का वैल्यू है एक बटे चार। इस स्क्वायर ब्रैकेट का वैल्यू क्या है एक बटे चार। तो दोनों ब्रैकेट सॉल्व हो गए। अब ब्रैकेट के बाहर देखेंगे तो यहां पर एक मल्टीप्लीकेशन का साइन है और मल्टीप्लीकेशन के पहले सिक्स दिया है, ऑफ ट्वेंटी दिया है और डिवीजन में यहां पर नाइनटी दिया। तो आप लोग जानते हैं, ठीक है, ब्रैकेट्स तो सॉल्व हो गए। अब ब्रैकेट के बाहर की चीजों को सॉल्व करना होगा जिसमें एक डिवीजन एक ऑफ है। तो डिवीजन और ऑफ में पहले क्या होता है आप लोग जानते हैं, ऑफ पहले होता है बाद में डिवीजन होता है। मतलब कि आपको ये मल्टीप्लाई पहले करना होगा, बीस और छह को बाद में डिवाइड होगा। तो इसका शॉर्ट ट्रिक भी मैंने आपको बता के रखा है कि कभी भी डिवीजन और ऑफ आ गए तो आप क्या करेंगे, इसको दोनों को आप मल्टीप्लाई पहले करेंगे और उसके बाद डिवाइड करेंगे। मतलब ये जो मल्टीप्लीकेशन है पहले होगा, तो 20 और 6 का मल्टीप्लीकेशन जो है 120 होता है, तो 120 नीचे आएगा, जिसको मैं इस तरीके से 20 इंटू सिक्स नीचे लिख सकता हूं। मतलब 120 ये पहले बनेगा, बाद में ये डिवीजन में जाएगा। बताइए भाई इसका वैल्यू क्या आएगा।
ठीक है। गलती यहीं पे होती है, गलती ऐसे ही जगह होती है जहां A divided by B of C दिया है, यहीं पर गलती होती है, क्योंकि हम क्या करते हैं यहाँ डिवाइड तो लगा लेते हैं लेकिन इस पे भी डिवीजन लग रहा है ये हम भूल जाते हैं और वहीं पे गलती होती है, ठीक है। चलिए ध्यान रखिएगा। तो सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन को भी कैसे हमें ध्यान से लगाना है। छह से इसको काट लेते हैं, छह से काटोगे तो बन जाएगा पंद्रह, पंद्रह को पांच से काटने पर यहाँ तीन और यहाँ पे चार आ रहा है, मतलब ये बन गया तीन डिवाइडेड बाय सोलह, और ये मल्टीप्लीकेशन में है, करोगे कन्वर्ट तो वन बाय सिक्स हो जाएगा। तीन से काटने पर यह भी बन गया दो, तो एक डिवाइडेड बाय बत्तीस, वन बाय थर्टी टू जो है इस सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। तो जब हम एग्जाम प्रेशर में रहते हैं, जैसे कि मैंने आपको स्ट्रेटेजी भी बताया, आप पंद्रह से बीस मिनट से ज्यादा नहीं दे सकते मैथ सेक्शन को, पंद्रह से पच्चीस मिनट, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन कि maths ज्यादा डिफिकल्ट है कि रीजनिंग ज्यादा डिफिकल्ट है, ये पंद्रह से पच्चीस मिनट का समय जो है maths का और रीजनिंग का है प्रत्येक सेक्शन का। तो अगर maths ज्यादा डिफिकल्ट आया तो पच्चीस से ज्यादा नहीं देना है, अगर इजी आया तो पंद्रह मिनट के अंदर ही अंदर आपको सॉल्व करना है। तो इस तरीके के क्वेश्चन को जब आप सॉल्व करते हैं उस एग्जाम प्रेशर में, तो गलती होने के चांसेस भी ज्यादा रहते हैं, आप भूल भी जाते हैं कि डिवीजन और ऑफ का यहाँ पर सीक्वेंस क्या है। तो थोड़ा सा आपको काम रहना है, ज्यादा मॉक टेस्ट भी आप देना चालू करिए, जो भी सोर्स आपके पास अवेलेबल है वहां से मॉक टेस्ट दीजिए, ठीक है। तो आपका जो है एक बार जो एग्जाम सिनेरियो में आपका जो रहता है प्रेशर वो आपको फील होगा और आप इस तरीके की गलतियों को नहीं करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां दिया है two x square minus eight x minus one बराबर जीरो है। अब आपको eight x cube minus of one by x cube निकालना है। तो देखिए एट एक्स को देखते साथ समझ में आता है कि टू एक्स का होल क्यूब है, ये माइनस वन बाय एक्स का होल क्यूब है। तो भाई मैं यहां पर इसी तरीके का एक्सप्रेशन लाने की कोशिश करूंगा कि टू एक्स ऊपर रहे और एक्स नीचे रहे। तो हम क्या कर सकते हैं, इसको एक्स से बांट देते हैं दोनों तरफ। दोनों तरफ बांटने पर राइट साइड तो जीरो रहेगा, लेकिन ये जो लेफ्ट साइड वाला वैल्यू है टू एक्स बन जाएगा। एक्स से काटोगे तो माइनस का एट आ गया, माइनस का वन बाय एक्स जो है ये बराबर जीरो हो गया। कहने का मतलब अगर आठ दूसरे तरफ हम भेज दें तो यही जो वैल्यू है बन जाएगा माइनस का एक बटा एक्स, और बराबर किसके हो जाएगा, तो बराबर हो जाएगा एट के, इज इक्वल टू एट के हो जाएगा, करेक्ट। अब आपको एट एक्स क्यूब चाहिए, एट एक्स क्यूब का मतलब है टू एक्स का whole cube minus one by x cube. इसका वैल्यू होता है two x minus one by x का होल क्यूब प्लस, देखिए फॉर्मूला थोड़ा सा याद रखिएगा, जब भी हम यहां पर लिखते थे तो थ्री इंटू इसका वैल्यू था, लेकिन वैसे कंडीशन में होता क्या था, ए बी का वैल्यू वन आता था, लेकिन यहां जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू एक्स्ट्रा बचेगा, तो यहां पर एक सिक्स आ जाएगा, क्योंकि थ्री ए बी में यहां पर थ्री ए बी जब मल्टीप्लाई करोगे तो टू एक्स्ट्रा आएगा, इसलिए यहां सिक्स आ जाएगा multiplied by two x minus of one x, ठीक है। अब बताइए भाई इसका वैल्यू क्या आएगा। यहां से आप डायरेक्टली इसका वैल्यू लिख सकते हैं आठ का क्यूब जो कि है पांच सौ बारह प्लस छह मल्टीप्लाइड बाय आठ करोगे, ये भी आठ है, छह मल्टीप्लाइड बाय आठ मतलब 48, इन दोनों को जोड़ने पर 560 जो है इसका वैल्यू आ जाएगा। ठीक है, ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है? अलजेब्रा के ऊपर आधारित पहला प्रश्न यहाँ पर आपके स्क्रीन पर आपको मिल गया होगा और आपको समझ में आ रहा होगा कि अलग-अलग पैटर्न के क्वेश्चन रीअरेंज करके आपको दिया जाता है। तो पहली बार में हमने देखा कोई और टॉपिक का है टाइम एंड वर्क का, सेकंड क्वेश्चन देखा सिंप्लीफिकेशन में, तो आपको रेडी रहना है। ऐसा जरूरी नहीं कि आपको यहाँ पर अलजेब्रा के तीनों के तीनों सवाल एक साथ मिल जाए, डेटा इंटरप्रिटेशन के चारों सवाल एक साथ मिल जाए। ठीक है, ऐसा पहले होता था लेकिन शफल कर दिया है यहाँ पर, तो आपके माइंड को भी इसी तरह से ट्रेन करना है शफल करके questions को सॉल्व करने का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, ABC divide a certain amount of money among themselves. The average of amounts with them is 4520 rupees. Share of A is 10 2 by 3% more than share of B, 33 1 by 3% less than that of C. What is the share of B? तो यहां पर दिया है A plus B plus C के पास जो पैसे हैं इसका एवरेज इतना है, एवरेज इतना है मतलब डिवाइडेड बाय 3 करने पर 4520 आएगा। तो इस तीन को मैं दूसरी तरफ भेज देता हूं, मतलब A plus B plus C के पास जो टोटल पैसा है वो इतना पैसा है। ठीक है, 4520 मल्टीप्लाइड बाय 3, ये टोटल जो धनराशि है A plus B plus C के बारे पास में इतना है। दूसरी बात, आपको रेशियो दिया है कि रेशियो A और B का क्या है और A और C का क्या है, उसके तहत आप रेशियो निकाल सकते हैं। देखिए एक फ्रैक्शन आपको यहां पर दिखाई दे रहा होगा जो कि आपको हमने नहीं पढ़ाया है, तो घबराने की क्या बात है, आपको पता है कि इसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं थर्टी प्लस टू तो thirty two by three percentage होगा, या आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं three thirty two divided by three hundred. Fractional value इसका कितना होगा, three thirty two divide by three hundred. कहने का मतलब यह कि अगर मैं कहूं कि ए अनुपात बी अनुपात सी, इसको यदि हम रीअरेंज करने की कोशिश करें तो ए जो है बी से इतना अधिक है, मतलब अगर बी को मैं 300 मान लूं, बी को कितना मान ले हम, बी को हम 300 मान लें, तो ये इससे 32 ज्यादा होगा, 32 ज्यादा होगा, मतलब ये 332 हो जाएगा। यहां तक क्लियर है, बातें सिंपल है। दूसरी बात बोला गया कि सी से इतना कम है, इतना कम का मतलब ये एक तिहाई होता है, मतलब कि अगर सी 3 होगा तो 3 से 1 कम, मतलब ये वैल्यू 2 हो जाएगा। यहां तक क्लियर हो गई बातें। अब समझना आप यहां से बातों को कि यहां पर हमें इसको और इसको रीअरेंज करना है, यानी कि ये दोनों सेम होना चाहिए। तो आपको ये समझना होगा कि अगर 2 का वैल्यू यहां पर इतना है, ठीक है, ये दोनों सेम होने चाहिए, तो 2 को इतना बनाने के लिए आपको यहां क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसमें आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा one six six, one sixty six multiply करने पर ये वाला वैल्यू आएगा। ठीक है, तो अगर यहाँ 166 मल्टीप्लाई करने पर ये वैल्यू, वैल्यू आ रहा है तो इसमें भी मुझे 166 मल्टीप्लाई करना होगा। ठीक है, या आप चाहें तो इसको और सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं, उसमें भी कोई गलती नहीं, बट आप 166 मल्टीप्लाई करोगे तो भी कोई गलती नहीं है। 166 मल्टीप्लाई करोगे तो 300 या फिर 18 आएगा। ठीक है, 18 प्लस एक नाइन, नाइनटीन हो गया, 3 प्लस 1 यानी 498 इसका वैल्यू आ रहा है। तो अब हमने क्या किया, तीनों के तीनों अनुपातों को हमने यहाँ पर स-, बैलेंस कर लिया है। अब यहाँ से आपको क्या पूछा जा रहा है कि बी के हिस्से में कितना वैल्यू आएगा, तो बी के हिस्सेदारी जो है वो है 300 का, 300 डिवाइडेड बाय तीनों को जोड़ लिया जाए तो देखिए आप समझना यहाँ से कैसे हम जोड़ते हैं, इस दो को पहले इसमें जोड़ दीजिए तो 500 बन गया। माइंड में कैलकुलेशन करिए, इस तीनों को जोड़ना पड़ेगा ना कि क्योंकि बी का हिस्सा निकालना है तो 300 डिवाइडेड बाय 332 प्लस 300 प्लस 498 होगा। मैं क्या कर रहा हूँ, इस दो को उठा के यहाँ भेज दूँगा, 500 प्लस 300 हो गया, 800 हो गया। 800 में इस 330 को जोड़ोगे तो 1130 आएगा। कितना आएगा, 1130 मल्टीप्लाइड बाय यहाँ पर 4520 है और मल्टीप्लाइड बाय 3 है। अब डायरेक्टली आपको देखकर समझ में आ रहा होगा कि डायरेक्टली इसका चार गुणे है, इसका चार गुणे ये वैल्यू है, मतलब फोर थ्री जा कितना, twelve, twelve multiplied by three thirty six और दो जीरोज आ गए, ठीक है। तो थर्टी सिक्स हंड्रेड जो है बी सवाल का सही उत्तर होगा, ठीक है। तो ये रेशियो के ऊपर आधारित प्रश्न है, तो ऐसे फ्रैक्शंस को देखकर घबराना नहीं है, आप इसका फ्रैक्शनल वैल्यू निकाल कर सॉल्व कर सकते हैं, या आप चाहें तो इसको तोड़ना भी जानते हैं तो तोड़कर भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ेंगे इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Find the greatest value of B so that three zero A six eight B is divisible by eleven. तो आपको वैल्यू जो दिया है three zero A six eight B divisible किससे होना चाहिए, 11। तो डिविजिबिलिटी रूल इंपॉर्टेंट है, नंबर सिस्टम का पार्ट है, ये मैंने आपको नंबर सिस्टम के वीडियो में भी बताया था। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर नंबर सिस्टम में प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से कुछ है तो वो है डिविजिबिलिटी रूल। ये बात मैंने आपको डिविजिबिलिटी रूल पढ़ाते वक्त भी बताया था और आप देख सकते हैं SSC CGL पिछले साल का जो पेपर है उसमें भी आपका डिविजिबिलिटी रूल से ही प्रश्न है। ये सेकंड मैंने मॉडल पेपर उठाया है, फर्स्ट मॉडल पेपर में भी डिविजिबिलिटी रूल था 3 का, अब यहाँ पर सेकंड मॉडल पेपर में आप फिर से देख रहे हैं 11 के डिविजिबिलिटी रूल के ऊपर आधारित प्रश्न आया हुआ है। वीडियो अगर पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके लाइक सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट जो कंटेंट चल रहा है उसको और बेहतर क्वालिटी के साथ आपको डिलीवर करें, ठीक है। चलिए अब यहाँ से अब इसको सॉल्व करते हैं। आप जानते हैं कि आप 11 का जो डिविजिबिलिटी होता है होता है सम ऑफ ऑल्टरनेट डिजिट्स का डिफरेंस। तो ऑल्टरनेट डिजिट्स के डिफरेंस में पहले तीन ए और आठ आएगा, मतलब 11 प्लस ए, और दूसरा जो ऑल्टरनेट डिजिट्स जो चल रहे हैं उसमें क्या आएगा, तो आप कहेंगे सर 0 है यहाँ पर, यहाँ पर 6 है और बी है, तो इसका वैल्यू हो गया 6 प्लस बी। अब इसका डिफरेंस लेना होता है, इन दोनों का डिफरेंस बताइए भाई कितना होगा। जैसे ही आप डिफरेंस लेंगे तो 11 और 6 का डिफरेंस हो गया 5, और यहाँ पर आ जाएगा प्लस ए माइनस बी। इसका वैल्यू जो है या तो 0 होना चाहिए, लेकिन सवाल में एक और इंफॉर्मेशन दे दिया कि ए का मान जो है वो क्या है, ए का मान है बी से ज्यादा। तो आप जानते हैं इसका डिफरेंस या तो 0 होना चाहिए 11 का मल्टीपल, तो ऐसा वैल्यू सो, सोचेंगे हम जिसमें ए जो है वो बड़ा है, तो यहाँ 0 लेने पर ए तो यहाँ पर छोटा आ रहा है, तो इसका मतलब 0 नहीं ले सकते। तो नेक्स्ट मल्टीपल हम लेंगे 11, ग्यारह लेते साथ समझ में आता है कि ए माइनस बी का वैल्यू आएगा सिक्स। इसके ऊपर आप जा ही नहीं सकते, क्योंकि अगर इसके बाद वाला वैल्यू आप 22 लेंगे तो ए तो बड़ा होगा, लेकिन यहां पर ए और बी जो है टू डिजिट्स नंबर हो जाएंगे, और ये टू डिजिट नहीं है, एक वन डिजिट नंबर है। मतलब एकमात्र संभव मान यहां पर जो हम ले सकते हैं इसके डिफरेंस का वो है 11। अब सवाल में इससे हमको ये समझ में आया कि ए माइनस बी जो है ये सिक्स है। अब आपको क्या बोल रहा है कि यहां पर बी का वह अधिकतम मान क्या हो सकता है। अब बी को अधिकतम मान होने के लिए यहां पर ए को भी अधिकतम देना होगा, मतलब यहां जो बी का अधिकतम मान है वो थ्री हो सकता है, क्योंकि ए का मैक्सिमम वैल्यू जो है वो नाइन हो सकता है, क्योंकि आपके पास सिंगल डिजिट में क्या-क्या नंबर्स हैं, जीरो से लेकर नाइन तक। तो जब ए मैक्सिमम होगा, क्योंकि इसका डिफरेंस कांस्टेंट है छह है, तो ए जब मैक्सिमम होगा तभी बी का वैल्यू भी मैक्सिमम आएगा। तो बी का वैल्यू क्या है, थ्री होगा, नाइन माइनस ऑफ सिक्स, ठीक है। तो मैक्सिमम वैल्यू जो पॉसिबल है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि थ्री है, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर छह की ओर। A circle touches four sides of a quadrilateral ABCD whose sides are AB बराबर 8.4, BC बराबर 9.8, CD बराबर 5.6. What is the length of AD? बहुत ही सिंपल सवाल, और इस सवाल के ऊपर मैंने आपको बताया है थ्योरी, ठीक है, सर्कल्स के टेंजेंट्स के वीडियो में अगर आपने पूरा वीडियो देखा है, ज्योमेट्री का आखिरी पार्ट, ज्योमेट्री का पार्ट नाइन जिसमें सर्कल्स का तीसरा वीडियो था जिसमें टेंजेंट्स डिस्कस हुआ है, वहां मैंने आपको इस प्रॉपर्टी के बारे में बताया है, और अभी भी मैं आपको उस प्रॉपर्टी को एक बार रिपीट करवा दूंगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहां पर एक क्वाड्रिलेटरल बना सकते हैं, ए बी सी डी, ठीक है। इसमें आपको सारे वैल्यूज जो दिए हुए हैं उसमें से ए बी का वैल्यू जो दिया हुआ है, ए बी का वैल्यू बहुत आराम से आपको बनाना होगा कि ए बी जो है 8.4 है, कहीं पर भी गलती हुआ तो उत्तर जो है गलत आएगा। बी सी का वैल्यू जो है 9.8 सेंटीमीटर, ठीक, और यहां से सी डी का वैल्यू जो है 5.6 सेंटीमीटर। आपको किसका वैल्यू निकालना है, एडी का वैल्यू निकालना है। तो एडी का वैल्यू जो है डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक क्या होता है कि आप 8.4 प्लस 5.6 करेंगे, माइनस क्या करेंगे 9.8 को, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो अगर इन दोनों को जोड़ा जाए, 6 प्लस यहां पर जो ये है 4, ये तो एक बन गया, ठीक है, मतलब 9 प्लस आप चार पांच करोगे तो 14 आएगा, माइनस का 9.8, माइनस 9.8 करने पर वैल्यू आ जाएगा 4.2 सेंटीमीटर्स, 4.2 सेंटीमीटर्स। मतलब बी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक समझ में आ गई बातें, क्लियर हो रहा है कैसे आया? तो देखिए आपको ये प्रॉपर्टी पता है टेंजेंट का कि एक्सटर्नल पॉइंट से दो हम टेंजेंट बना सकते हैं, दोनों का लेंथ सेम होता है। मतलब अगर इसका लेंथ यहां से अगर मैं मान लूं कि इसका वैल्यू पी है, ये पी, ये पी पॉइंट है, क्यू पॉइंट है, आर पॉइंट है, एस पॉइंट है, तो थ्योरम यही कहता है कि एपी का जितना वैल्यू होगा उतना एएस का वैल्यू होगा। तो अगर इसका वैल्यू एक्स है, इसका वैल्यू भी एक्स होगा, इसका वैल्यू अगर वाई है तो इसका वैल्यू भी वाई होगा।
इसका वैल्यू अगर z है तो इसका वैल्यू भी z होगा, और इसका वैल्यू अगर मैं a मान लूं तो इसका वैल्यू भी a होगा, क्योंकि एक्सटर्नल पॉइंट से जब दो टेंजेंट बनते हैं दोनों टेंजेंट स्पर्श रेखाओं की लंबाई बराबर होती है। अब आप चाहे यहां पर A B plus C D करें तो A B plus C D में आप देख रहे हैं x plus y plus z plus a है, और चाहे हम A D plus B C करें तो यहां पर भी x plus y plus z plus a है, मतलब जितना लेंथ ए बी का उतना प्लस सी डी का है उतना ही length D A plus B C का है। तो अगर डी ए निकालना है तो डी ए प्लस बी सी बराबर ए बी प्लस डी सी तो है ही अपने पास, तो यहां से ए डी का वैल्यू क्या हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ना, उसमें से इसको घटा देना। तो बहुत सिंपल है और इसके ऊपर आधारित प्रश्न आता है, इसका डायरेक्ट रिजल्ट मैंने आपको लिखाया भी था। अब यहां पर मैंने एक और प्रश्न आपको करवा भी दिया है यहां पर, आशा करता हूं आपका अच्छा खासा रिवीजन हो रहा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर दिया हुआ है x के घात चार प्लस वन बाय एक्स के घात चार बराबर seven twenty seven, x minus one by x का मान निकालना है, जिसमें x जो है एक से बड़ा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है क्योंकि यहाँ दो आंसर संभव है जिसमें से एक ही आंसर आपको चूज करना है। ठीक है, चलिए समझते हैं। यहाँ पर आपको ये जो है अलजेब्रा का पहला वीडियो, अलजेब्रा के पहला वीडियो में ही हमने ये इसके ऊपर questions देखा था x plus one by x वाले फॉर्मेट में। तो इसमें आपको जब x के घात चार प्लस वन बाय एक्स के घात चार दिया हुआ है तो x square plus one by x square का वैल्यू क्या होता है, आप कहेंगे sir square root of seven twenty seven plus two, seven twenty seven plus का टू, और प्लस का टू का मतलब कितना, तो सेवन ट्वेंटी नाइन, और सेवन ट्वेंटी नाइन किसका स्क्वायर रूट है, इसका स्क्वायर रूट किसका परफेक्ट स्क्वायर है, तो 27 का, तो इसका स्क्वायर रूट 27 आएगा। ठीक है, अब अगर मैं यहां पर x minus one by x निकालना चाहता हूं तो x minus one by x का वैल्यू कैसे निकलता है, 27 माइनस टू करने पर, और इसका वैल्यू क्या आता है, 5 आता है, प्लस और माइनस फाइव आता है एक्चुअली। तो आंसर यहां पे प्लस फाइव भी हो सकता है, माइनस फाइव भी हो सकता है, क्या चूज करेंगे? इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दिया कि x जो है एक से बड़ा है, x एक से बड़ा होने की वजह से ये वाला जो संख्या है ये बड़ा होगा एक से, ये जो संख्या है ये एक से बड़ा हो जाएगा और ये जो संख्या है ये एक से छोटा हो जाएगा। अरे भाई अगर आप x को एक से बड़ा ले रहे हैं, दो जो है ये एक से बड़ा है, तो वन बाय टू क्या हुआ, जीरो पॉइंट फाइव हुआ, और जीरो पॉइंट फाइव एक से छोटा होता है। इसका मतलब अगर x एक से बड़ा है तो वन बाय एक्स एक से छोटा होगा, और इन दोनों को घटाने पर एक पूर्ण जो धनात्मक संख्या निकलना चाहिए, पॉजिटिव वैल्यू निकला, निकलना चाहिए, मतलब यहां पर नेगेटिव वैल्यू संभव ही नहीं है। तो आंसर यहां पर आप क्या मार्क करेंगे, प्लस का फाइव ना कि माइनस का फाइव, क्योंकि जब स्क्वायर रूट ऑफ पच्चीस निकालना है तो प्लस माइनस फाइव दोनों हो सकता है, तो ऐसे कंडीशन में गलती होने के चांसेस है। लेकिन ये जो कंडीशन दिया है कि x ग्रेटर देन वन, इसका यूज यहां पे आ जाता है कि x बड़ा है अगर वन से तो वन बाय एक्स छोटा होगा, यानी x minus one by x एक पॉजिटिव इंटीजर होगा। क्लियर?
चलिए आगे बढ़ते हैं। डेटा इंटरप्रिटेशन का सवाल है आपके स्क्रीन में। देखिए, पहले जो SSC में ऐसा देखा जाता था कि एक ही डेटा इंटरप्रिटेशन को एक ही शिफ्ट में दिया जाता था, लेकिन ऐसा नहीं है। अब जब से टीसीएस आ गया है, पिछले वर्ष से यह देखा जा रहा है कि एक डेटा इंटरप्रिटेशन के जो पाँच सवाल होते हैं वो पाँच सवाल अलग-अलग शिफ्ट में होता है। कहने का मतलब ये कि आपके ही शिफ्ट में एक डीआई से एक प्रश्न पूछा जाएगा, दूसरे डीआई से दूसरा प्रश्न पूछा जाएगा, तीसरे डीआई से तीसरा प्रश्न पूछा जाएगा, चौथे डीआई से चौथा प्रश्न पूछा जाएगा। चार क्वेश्चन आते हैं डेटा इंटरप्रिटेशन से, चारों चारों के चारों जो डीआई है वो अलग-अलग होते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा नया जो है ये चेंज किया है SSC ने। तो आपके टाइम को ज्यादा से ज्यादा कैसे किल किया जाए, कैसे वेस्ट किया जाए एग्जामिनेशन में, पूरा सोच समझ के जो है SSC क्वेश्चन पेपर को सेट कर रहा है। क्योंकि इस डेटा को समझने में, पढ़ने में थोड़ा टाइम लग जाता है, लेकिन जब सेकंड टाइम यही ग्राफ आपके सामने आ जाता है उस समय जो है टाइम कम लगता है, क्योंकि एक बार आपने पढ़ लिया है, ठीक है। लेकिन ऐसे कंडीशन में जो है आप डायरेक्टली क्या करिए, यहाँ से पढ़ना चालू करिए। देखिए, in which year the number of students enrolled in institute A is X percent less, ठीक है, is X percent less where 25x is जो एक्स जो है वो 25 से 30 के बीच में है than the number of students in institute A in the same year, ठीक है। तो bar graph shows the number of students in vocational course of institute A and B in the 5 years 2014 to 18। तो 14 से लेकर 18 तक बार ग्राफ जो है यहाँ दिया हुआ है, जिसमें ए में और बी में कितने कितने बच्चे हैं इसके बारे में इंफॉर्मेशन दिया गया। सवाल ये पूछ रहा है कि ए में कब एक्स परसेंट कम बच्चे थे, किसके कंपैरिजन में, तो बी के कंपैरिजन में, ठीक है। और ये आपको बताना है कि एक्स का वैल्यू जो है वो 25% से 30% है। देखिए भाई, 25% का मतलब बच्चा बच्चा जानता है कि ये 1/4 होता है। तीस परसेंटेज का मतलब भी बच्चा बच्चा जानता है तीन बटे दस होता है, जिसको आप दशमलव तीन भी लिख सकते हैं। तो आपको बस ये देखना है कि 16 में, 16 में, ठीक है, 15 17 में, 15 17 या 14 में, ये चार ईयर में कब आपका जो है एक्स परसेंट वैल्यू जो कि डिफरेंस है वो बी का इस रेंज में था कि 25% से 30% के बीच में था। तो आपको डिफरेंस पे काम करना है। तो देखिए भाई यहाँ डिफरेंस कितना है, इसका डिफरेंस अगर आप देखेंगे तो इसका डिफरेंस कितना आ गया, 65 का आ गया। क्या ये 65 इसके 25% से 30% के बीच में आपको देखना है। तो इसका 25% कितना होता है, 1/4 जो होगा इसका वैल्यू ये हो जाएगा 50, ठीक है, 50 बार जाएगा, फिर 6, 56.25 आएगा। और अगर इसका 30% निकाले तो 3 से आप गुणा कर लीजिए तो 6 60 और 15, ठीक है, मतलब 67.5 आ रहा है, 67.5। तो क्लियरली यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि इसका 25% जो है 56.5 है और 30% जो है 67.5 है 2014 में। तो ये आपका 65 रेंज में आ गया, मतलब यही आपका उत्तर होना चाहिए। बाकी वैल्यूज को आप चाहें तो चेक कर सकते हैं, बट एग्जाम में टाइम कम होता है तो ऑप्शन आपका एक क्लिक कर गया तो आगे वाले को देखने की जरूरत नहीं है। हालाँकि फिर भी अगर आप देखना चाहते हो देख सकते हैं। यहाँ जो वैल्यू होगा डिफरेंस इसका 80 आ रहा है, इसका डिफरेंस कितना आ रहा है, 80 का आ रहा है, ठीक। और अगर मैं इसके 30% और 25% की बात करूँ तो 25% ही इसका 90 है, 90, और जो कि लोअर लिमिट है और उससे भी छोटा 80 है, तो इसको चेक करने की जरूरत नहीं है। इसका अगर हम देखें वैल्यू, ठीक है, इसका डिफरेंस 75 का है और इसका 25% की बात करें तो 1/4 होता है, जो कि 90 के आसपास रहेगा, ठीक है, 90 9 बार जाएगा आपका 36 से फिर 15 आ रहा है, तो 94 के आसपास वैल्यू आ रहा है, जो कि अगेन इसका वैल्यू इससे छोटा ही है, तो 25% से ही छोटा है, तो फिर आगे तो बढ़-, बढ़ेगा नहीं। इसका वैल्यू हम देखें तो 75 आ रहा है डिफरेंस, इसके 25% की बात करें तो 81.25 आएगा। अगेन इसके 25% से छोटा है तो इस रेंज में तो है ही नहीं, ठीक है। तो आप फटाफट कैलकुलेशन को चेक कर सकते हैं। हालांकि यहां पर किस्मत ऐसी थी कि पहला ही जो ऑप्शन 2014 था वही आपका सही आ गया, तो आगे आपको चेक करने की आवश्यकता ही क्या है, ठीक। तो इस तरीके से ऑप्शन को यूज करिए, आपको सारे कैलकुलेट नहीं कर-, करना है। जब आप यहाँ पर कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हैं SSC CGL का, जिसमें ऑब्जेक्टिव पेपर है, तो ये भी आपका क्वेश्चन का ही पार्ट होता है। ऑप्शन को यूज करना सीखिए, ये भी आपको हैबिट में डालना होगा। तो आपको यहाँ 2018 चेक नहीं करना है, आपको डायरेक्टली जो ऑप्शन में वैल्यूज है उसको मार्क करिए, उसको चेक करिए, ठीक है। और उसमें जो वैल्यूज आपको एक बार पता चल गया उसको मार्क करके आप आगे बढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आप देखेंगे यहाँ पर रेशियो के ऊपर आधारित प्रश्न। इस प्रकार का प्रश्न मैंने आपको करवाया था, ठीक है, जिसमें कि कॉइन्स बेस्ड क्वेश्चन होता है। तो अतुल ने क्या किया, 20 रुपए क्रय मूल्य वाले ब्रेड खरीदता है, दुकानदार को 100 रुपए का नोट देता है। अब 20 रुपए जब दिया तो दुकानदार जाहिर सी बात है उसको वापस करेगा, तो दुकानदार ने 2 रुपए, 5 रुपए, 10 रुपए मूल्य के वर्ग के सिक्के में शेष धन को वापस देता है। यदि इन स-, सिक्कों का जो अनुपात है वो पांच अनुपात चार अनुपात एक है, तो दुकानदार के पास 5 रुपए के कितने सिक्के हैं आपको बताने हैं। देखिए भाई, आप गए 20 रुपए का सामान लेने के लिए, ठीक है, 20 रुपए का सामान आप लेने के लिए गए, आपने दुकानदार को कितना दिया, तो आपने दिया 100 रुपया, तो जाहिर सी बात है आपको वापस मिलना चाहिए, तो कितना मिला, 80 रुपया वापस मिला। लेकिन 80 रुपया किस हिसाब से वापस मिला, तो 2 रुपए के सिक्के थे, ठीक, 2 रुपया, 5 रुपए के सिक्के थे और 10 रुपए के सिक्के थे। इस रुपए के सिक्के आपको मिले, ये रुपीस है। और इस सिक्के के क्वांटिटी की हम बात करें तो एक एक सिक-, मतलब सिक्के कितने थे, तो 5 सिक्का यहां पर, 4 सिक्का यहां पर, 1 सिक्का यहां पर। तो इसको फाइव एक्स, फोर एक्स और एक्स मान लेते हैं, तो टोटल जो वैल्यू आएगा वो यहां से आ जाएगा दस एक्स, यहां पर आ जाएगा बीस एक्स, यहां पर आ जाएगा दस एक्स फिर से। तो इन सबका जो जोड़ है तो ये कितना हो गया भाई, दस प्लस बीस प्लस दस यानी कि चालीस एक्स। चालीस एक्स यानी कि टोटल वैल्यू जो है आपका, क्योंकि एक एक वैल्यू, एक एक वैल्यू 2 रुपए का, तो पांच एक्स का वैल्यू पांच एक्स इंटू दो होता है, और वहीं एक एक वैल्यू 5 रुपए का तो पांच इंटू चार करोगे तो बीस एक्स आएगा। ये टोटल वैल्यू है और टोटल वैल्यू 80 रुपये के बराबर है, तो एक एक्स जो है ये 2 के बराबर है। आपसे सवाल पूछ रहा था 5 रुपए के कितने सिक्के, तो 5 रुपए बीच में है जिसका यूनिट 4 है यहां पर, तो 4 का मतलब इसको 2 गुना करोगे तो 8 सिक्के होंगे 5 रुपए वाले। क्लियर? आशा करता हूं समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं।
यहां से सर्कल के ऊपर यानी कि मेंसुरेशन के ऊपर आधारित प्रश्न दिया हुआ है, ठीक है। एक वृत्ताकार पार्क का क्षेत्रफल दिया हुआ है आपको कितना है, तो 12474 मीटर स्क्वायर। पार्क के चारों ओर 3.5 मीटर चौड़ा मार्ग जो है ये बनाया जाता है, मार्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करें। देखिए भाई, थोड़ा सा कैलकुलेटिव प्रश्न जरूर है, लेकिन कैलकुलेशन को आसान करना भी हमने सीखा है। ये जो सर्कल है इसका रेडियस आपको नहीं दिया, लेकिन इसका एरिया दिया हुआ है। इसका एरिया कितना है, तो इसका एरिया है 12474। इसके बाहर आप क्या करते हैं, एक वृत्ताकार पाथ इस तरीके से बनाते हैं जिसका जो थिकनेस है वो कितना है, तो इसका थिकनेस 3.5 है। मतलब यहां से लेकर यहां तक का जो रेडियस होगा ये हो जाएगा आर प्लस थ्री पॉइंट फाइव। कितना होगा, आर प्लस थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगा। अब देखिए इससे आगे यदि हम बढ़े, आपको इसका रेडियस मतलब कि इसका एरिया निकालना है, तो इसका एरिया निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। आप जानते हैं आर प्लस थ्री पॉइंट फाइव का स्क्वायर, ठीक है, माइनस ऑफ आर स्क्वायर और मल्टीप्लाइड बाय पाई, ये बेसिक तरीका हो गया आपको सॉल्व करने का। शॉर्ट तरीका क्या है, मैंने आपको बताया है कि एरिया जो है 154 के मल्टीपल्स में चलता है। कहने का मतलब ये कि अगर रेडियस को हमने 7 के माना है तो ये जो एरिया होता है 154 के स्क्वायर के टर्म्स पे चलता है। तो डायरेक्टली हम क्या करेंगे, इस 1274 को 154 से काटने पर हमारा टाइम बहुत ज्यादा बच जाता है, ठीक है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। अगर मैं इसे 11 से काटूं तो ये बनेगा 14, इसे 11 से काटने पर ये बनेगा एक बार 11, फिर 14 आ रहा है एक बार, फिर 3 आ रहा है 3 टाइम्स, 33, 4 आ रहा है तो 44 टाइम्स आएगा। अगर इसको मैं 7 से काटूं तो दो बार कटेगा, ये 7 से काटने पर इसका वैल्यू आ जाएगा एक बार 7 से, फिर 44 आ रहा है तो 43 6 टाइम जाएगा, फिर 14 आ रहा है तो, अ, 2 टाइम्स जाएगा। इसको 2 से काटने पर 81 आ रहा है, 81 का मतलब k का वैल्यू जो है ये हो गया 9, ठीक है, k का वैल्यू 9 हो गया, मतलब जो रेडियस है वो सेवन इंटू नाइन यानी 63 सेंटीमीटर है। अब आप खुद सोचिए कि यहां पर आप 0.5 बढ़ा रहे हैं, 0.5 का मतलब क्या होता है कि आप यहां पर अगर ये सेवन, अ, सेवन इंटू नाइन है तो ये वाला जो रेडियस है ये हो जाएगा आपका seven into nine point five, seven into nine point five. यहां तक आप मेरी बातों से सहमत होंगे। तो जो ओवरऑल जो एरिया आपको निकालना है, बाहर वाला जो एरिया निकालना है, केवल इस पार्ट का एरिया, ठीक है, इस पार्ट का एरिया आपको निकालना है, तो इस पार्ट का एरिया निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। क्या कर सकते हैं हम, 154, 9.5 स्क्वायर माइनस 9 स्क्वायर, इससे आपका एरिया निकल जाएगा। निकलेगा कि नहीं निकलेगा, ठीक है। तो ये जो है आपके कैलकुलेशन को बहुत तेज करता है। आप चाहे यहाँ डिजिटल सम लगा सकते हैं और कैलकुलेट कर सकते हैं, बट उसकी भी आवश्यकता नहीं है, आप फटाफट इसका कैलकुलेशन करना चाहें वो भी संभव है, क्योंकि ये a plus B into A minus B है और a plus B into A minus B होता है ए माइनस बी, यानी इसका डिफरेंस जो कि 0.5 आएगा, ए प्लस बी जो कि आ जाएगा 18.5, करेक्ट।
पांच से यानी इसका पॉइंट फाइव का मतलब क्या होता है, आधा होता है, ये क्या होता है, ये हाफ होता है ना, तो इसको हाफ लिखेंगे तो ये 77 टाइम्स इसको काट देगा, मतलब यहां जो मल्टीप्लाई हो रहा है वैल्यू वो 77 मल्टीप्लाई हो रहा है। तो 77 को इससे मल्टीप्लाई करना है, 7 से मल्टीप्लाई करोगे 35 आएगा, फिर 126, 126 प्लस 3 करोगे तो 129 आएगा। इसी प्रकार 1295 एक बार और आएगा, दोनों को जोड़ लेते हैं, ठीक है। तो 5 यहाँ पे, यहां पर आ जाएगा 14, ये बन जाएगा 12, ये बन जाएगा 4 और 1424.5, 1424.5 मतलब जो सी है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर? यहां तक आपको मेरी बातें समझ में आ गई होगी। देखिए दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि आप यहां पर डिजिटल सम लगा सकते हैं। डिजिटल सम लगाने के लिए बहुत आसान तरीका आप लोग जानते हैं, आप यहां से डिजिटल सम लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसका डिजिटल सम आप जानते हैं, 9 देखते साथ समझ में आता है कि ये तो 9 बन गया, ठीक है, 0 बन जाएगा डिजिटल सम इसका। यहां पर अगर 9 को हटा दे तो फर्क नहीं पड़ता, 5 का स्क्वायर 25 होता है, मतलब डिजिटल सम 7 आ रहा है। इसकी बात करें तो 1 प्लस ये तो आपका 1 हो गया, मतलब ओवरऑल आपका डिजिटल सम 7 आना चाहिए। तो कौन से ऑप्शन में 7 आ रहा है? ये 5 और 4 तो हट गया, 9 होता है। इसको देखेंगे अगर हम टोटल यहाँ पर आपका 9 डिजिटल सम आ रहा है, ये आंसर नहीं होगा। यहाँ पर आपका 5 डिजिटल सम आ रहा है, आंसर नहीं होगा। इसको अगर देखें तो 7 डिजिटल सम आ रहा है, ये आंसर हो सकता है। लास्ट वाले में देखें तो 8 डिजिटल सम आ रहा है, ये भी आंसर नहीं होगा। तो डिजिटल सम का यूज करना सीखिए, क्योंकि डिजिटल सम के जरिए जो है क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। ये cgl का प्रीवियस ईयर सवाल है, तो ऐसे क्वेश्चन जहां पर डिजिटल सम का यूज होता है, ठीक है, हो सकता है कम हो, लेकिन कहीं ना कहीं जहां पर भी होता है वहां आपका टाइम बहुत ज्यादा बच जाता है। तो डिजिटल सम मैंने आपको पहले वीडियो में बताया कैलकुलेशन tricks में, वहां पर आप यहां पे जरूर डिजिटल सम इस तरीके के प्रश्न में लगाइए। SSC के एग्जाम के कुछ क्वेश्चंस जो है वो जरूर डिजिटल सम से होते हैं, सारे क्वेश्चन नहीं, लेकिन जहां जरूरत है वहां जरूर यूज करिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। A shopkeeper marks his goods 30% higher than the cost price and allows a discount of 10% on the mark price. If in order to earn 6.5% more profit, what should be the discount percent he should allow on the mark price? हमें बस ये बात पता होना चाहिए कि सीपी में जब हम मार्कअप बढ़ाते हैं तो आता है मार्क प्राइस, यहां से जब डिस्काउंट देते हैं तो आता है सेलिंग प्राइस, और यहां से जो आता है वैल्यू ये होता है प्रॉफिट परसेंट। इस कहानी को हमने बहुत अच्छे से समझा था, इस कहानी के रिजल्ट के तौर पर हमने बहुत सारे फॉर्मूलेस भी देखे थे। अब इस सवाल में दिया है कि 30% बढ़ाने के बाद 10% का छूट देता है, अगर 6.5% और प्रॉफिट चाहिए तो डिस्काउंट कितने का देना होगा। तो देखिए इसको आप चाहें तो फॉर्मूला से सॉल्व कर सकते हैं, बट आसान है, उसकी जरूरत नहीं है, तो आप डायरेक्टली इस डायग्राम के जरिए भी सॉल्व कर सकते हैं। 100 रुपए का था सामान, 30% आपने बढ़ाया और 30% बढ़ाया तो मार्क प्राइस कितना हो गया, 130 हो गया। इसमें आप 10% की छूट दे रहे हैं, 10% की छूट दोगे मतलब कि इसका 13 का कम करोगे, 13 कम करने का मतलब माइनस थर्टीन करोगे तो 117 आपका सेलिंग प्राइस आएगा। मतलब आप प्रॉफिट जो कमा रहे हैं 100 रुपए में वो 17 का कमा रहे हैं, और 100 रुपए में जो प्रॉफिट कमाते हैं उसी को परसेंटेज कहते हैं, मतलब 17% प्रॉफिट। अब बोल रहा है कि आपको 6.5% ज्यादा प्रॉफिट कमाना है। अगर यहां पर प्रॉफिट अभी 17 है, 6.5% ज्यादा मतलब 23.5% का प्रॉफिट। अब आप जो तरीका यूज करना चाहते हैं कर सकते हैं। आपको, आपको पता है कि एमपी बाय सीपी जो होता है 100 plus percent profit divided by 100 minus percentage discount होता है। तो सवाल में यही कह रहा है कि अगर 130 रुपया आपका मार्क प्राइस है, 100 रुपया आपका कॉस्ट प्राइस है, आपको अगर एक 23.5% कमाना है मतलब 123.5% हो जाएगा वैल्यू, करेक्ट? क्योंकि यहां आप जो वैल्यू को ऐड कर रहे हैं वो प्रॉफिट परसेंट है, तेईस परसेंट, तेईस दशमलव पांच परसेंट का प्रॉफिट, क्योंकि यहां 17% में आपको 6.5% अधिक लाभ कमाना है जो कि 23.5%। तो इस फॉर्मूले में डाल दीजिए, बाकी अब जो वैल्यू बचा हुआ है वही तो आपको निकालना है ना। तो कितने का डिस्काउंट देगा, तो 100 माइनस यहाँ जो डी का वैल्यू आ गया, यही आपका परसेंटेज डिस्काउंट का आंसर दे देगा। क्लियर है? चलिए बताइए भाई कितना आएगा। एक जीरो इससे कट गया, एक जीरो जो है इस दशमलव को हटा देगा यहां से, तो इस दशमलव को मैं हटा देता हूं, ठीक। 13 से अगर मैं इसको काटूं तो 13 से कटेगा कितने बार, ठीक है। अगर इस 13 में अगर हम 9 बार काटे तो 117 बार कटेगा। इसके बाद 65 आ रहा है तो 5 बार, मतलब कि देखिए 100 माइनस डी का जो वैल्यू है वो कितना है, 95 है। तो डी का वैल्यू कितना होगा, आप कहेंगे सर ये तो 5 आएगा, तो 5 परसेंटेज जो है उत्तर हो जाएगा कि 5 परसेंटेज का डिस्काउंट देना पड़ेगा अगर उसको 6.5% और वैल्यू का यहां पर आपको प्रॉफिट देना है। तो अगेन पैटर्न देखिए सवाल का, अगर एक पैटर्न का क्वेश्चन जो कि एमपी बाय सीपी के फॉर्मूले में एक शिफ्ट में आया तो दूसरे शिफ्ट में भी एमपी बाय सीपी का पैटर्न का सवाल आया हुआ है। तो SSC का ये बहुत, ये एक पैटर्न है क्वेश्चन बनाने का, इसको समझना आप कि अगर किसी शिफ्ट में कोई क्वेश्चन ज्यादा लोग से नहीं बनता तो उसी टॉपिक से क्वेश्चन बनाता है फिर से नेक्स्ट वाले क्वेश्चन उसी, अ, शिफ्ट में, ठीक है। तो ये SSC ने बहुत बार किया है और आगे भी करता है, ठीक है। तो ये SSC का एक तरीका है questions को बनाने का, इस पैटर्न को आप समझना। अब देखिए यहां पर ये वैल्यू जो है इसको फिर से समझिएगा कि एमपी और सीपी में जब डिस्काउंट परसेंट और प्रॉफिट परसेंट चेंज होता है उस वक्त सेलिंग प्राइस चेंज होता है, मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस चेंज नहीं होता। यही मैंने आपको प्रैक्टिस शीट सेशन 1 में भी आपको बताया था, एक बार फिर से मैं इस चीज को दोहरा रहा हूं यहाँ पे। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। यहां दिया हुआ है two equal sums were lent on simple interest at 6% and five ten percent per annum respectively. The first sum was recovered 2 years later than the second sum and the amount in each case was 1105 rupees. What is the sum lent in each scheme? देखिए भाई, एक चीज आपको समझना होगा कि प्रिंसिपल में जब हम इंटरेस्ट को जोड़ते हैं तो हमें अमाउंट मिलता है। मूलधन में जब आप ब्याज जोड़ते हैं तो कितना आता है? अमाउंट आता है। ये ब्याज बराबर होता है principal into rate into time divided by hundred. अब सवाल को थोड़ा सा समझना, बहुत अच्छे से मैं आपको समझाऊंगा चीजों को। यहां पर दो समान राशियां हैं, दो समान राशियां हैं, ठीक, और इसमें बताया गया कि प्रत्येक स्थिति में राशि इतनी होती है, मतलब कि स्टार्टिंग में अगर प्रिंसिपल पी था, पहले वाले का दूसरे वाले का भी पी था, तो अंतिम में यहां जो आपका ब्याज मतलब कि अमाउंट हुआ वो 1105 हुआ यहां पर भी, और 1105 हुआ यहां पर भी। क्या आप मेरी इस बात से सहमत हैं? मैं कह रहा हूं कि यहां प्रिंसिपल जो था दोनों इक्वल सम थे, और the first sum was recovered 2 years later than the second, amount in each case इतना था, मतलब कि जितना अमाउंट आपने यहां दिया उतना अमाउंट यहां दिया। तो आप इस चीज को समझिएगा कि अगर दोनों का प्रिंसिपल सेम है, दोनों का अमाउंट सेम है, तो क्या दोनों का इंटरेस्ट सेम नहीं होगा? अगर आपने सेम वैल्यू यहां पर स्टार्ट किया जितना उतना ही आपको फाइनली मिला, यहां पर भी उतना ही वैल्यू था, तो बीच में जो इंटरेस्ट आ रहा है वो भी सेम होगा। अगर इंटरेस्ट सेम है तो ऐसे कंडीशन में रेट और टाइम जो है एक दूसरे के व्युत्क्रम हो जाएंगे, एक दूसरे के व्युत्क्रम, मतलब रेट, रेट जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम होगा। अब आपको आर वन और are to का जो रेशियो दिया हुआ है, आर वन are to का जो रेशियो दिया है 6% और दस परसेंटेज का अनुपात दिया हुआ है, ठीक है, मतलब टाइम 1 अनुपात टाइम 2 जो होगा ये इसका रिवर्स हो जाएगा, जो कि हो जाएगा दस अनुपात छह, दस अनुपात छह, जिसको हम और सिंप्लीफाई कर सकते हैं और यहां पर लिख सकते हैं पांच अनुपात तीन, इसको काट सकते हैं ना, तो ये बन जाएगा five ratio three, reverse ratio में होगा ये, ठीक है, व्युत्क्रम रेशियो है तो यहां पर रिवर्स हो जाएगा क्योंकि दो ही, अ, टर्म्स है। अगर ये पांच अनुपात तीन है, दूसरी बात यहां दिया था first sum was recovered 2 years later than the sum, तो पहला सम को आपने 2 वर्ष के बाद लिया था, 2 वर्ष के बाद, तो जब अनुपात यहां पर 2 का है और डिफरेंस यहां पर 2 का है, एक्चुअली भी 2 इयर्स है, मतलब एक्चुअली यही होगा ना कि यहां पर आपने 5 वर्ष के लिए जमा किया था, यहां पर आपने 3 वर्ष के लिए जमा किया होगा। क्या आप मेरी बातों से सहमत हैं? मतलब यहां आपने 5 वर्ष के लिए जमा किया, यहां आपने 3 वर्ष, क्योंकि डिफरेंस 2 का है, और यहां सवाल में भी दिया है कि आपने 2 ईयर ज्यादा दिया था। अब इसको समझना कि यहां पर सवाल को सॉल्व क्या करना है, what was the sum lent in each case, आपको प्रिंसिपल निकालना है। तो भाई ये तो आप जानते ही है ना, इसको निकालना तो हम जानते ही हैं, क्योंकि आप जो ब्याज दे रहे हैं वो कितना दे रहे हैं, 10% मल्टीप्लाइड बाय 3, मतलब 30% आप ब्याज दे रहे हैं। चाहे आप यहां से निकालिए या 6% इंटू 5, यहां से भी 30% आएगा क्योंकि दोनों तरफ सेम है। अगर आपने इंटरेस्ट दिया 30% का, मतलब जो अमाउंट होगा वो 130% होगा।
और जो प्रिंसिपल होगा वो 100% होगा। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई? ठीक, तो 130 परसेंटेज का वैल्यू कितना दिया हुआ है सवाल में, इतना दिया हुआ है, तो प्रिंसिपल का वैल्यू कितना होगा, 1105 डिवाइडेड बाय 130, ये हो गया 1% का मान मल्टीप्लाइड बाय 100%। ठीक है, इसी तरीके से आपको एग्जाम में questions को सॉल्व करने हैं। ठीक है, अगर मैं यहां से जीरो जीरो को काट, काट, अ, कट कर दूं तो यहां पर वैल्यू आ जाएगा 8 बार 104, 65, 5 टाइम्स, फिर एक जीरो, तो 850 रुपया जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर, यहां तक समझ में आ गई बातें। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है। यहां पर दिया है कि a trader bought 640 kgs of rice, he sold a part of rice at 20% profit and the rest at 5% loss. He earned 15% profit in the entire transaction. What is the quality? Quality नहीं होगा, क्वांटिटी होगा ये। What is the quantity? ठीक है, what is the quantity of rice that he sold at 5%? ठीक है, तो यहां पर दिया है कि 640 kgs of rice को इसने दो भागों में बांटा। पहले भाग में 20% का प्रॉफिट भी है और एक कुछ भाग है उस भाग में इसका 5% की हानि भी है। पूरे लेन देन में क्या हुआ, उसको 15% का लाभ हुआ यानी प्लस हुआ। तो यहाँ एलिगेशन लगाना अनिवार्य है। ठीक है, तो आपको एलिगेशन मैंने बताया है कहां कहां पे लगाना है, इस प्रकार का प्रश्न हमने देखा भी है। 15 माइनस माइनस 15 होगा, हमेशा ये वैल्यू एक से छोटा होता है दूसरे से बड़ा होता है, तो जिससे बड़ा हुआ उसको इससे घटा देना और जिससे छोटा हुआ उस वैल्यू से इसको घटा देना। तो हो जाएगा भाई 15 माइनस माइनस 5 मतलब 15 प्लस 5 जो कि 20 आएगा। यहाँ पर 20 माइनस 15 होगा तो यहाँ 5 आ जाएगा। 5 से काटने पर चार अनुपात एक हो रहा है, फोर इस टू वन का वैल्यू आ रहा है। अब 5% हानि पर जो बेचा गया है इसका वैल्यू कितना होगा, 5% हानि पर जो बेचा जा रहा है ये वाला है, तो ये वन बाय फाइव होगा, क्योंकि भाई चार अनुपात एक में बढ़ रहा है वैल्यू, तो one by five multiplied by six forty, ठीक है, तो एक शून्य जो है दो बार कटेगा, मतलब 128 केजीज इसका उत्तर हो जाएगा। बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अब देखिए ये जो है एवरेज के ऊपर एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। ठीक है, इस तरीके का क्वेश्चन जो है बार बार SSC पूछता है और ये डिविएशन ही एक एकमात्र ऐसा तरीका है जो आपको यहां पर कैलकुलेशन कम कर सकता है। बेसिक से आप सब कर लेंगे, लेकिन यहां पर डिविएशन का यूज करना सीखिए। ये मैंने आपको लेक्चर जो हो रहा था उसमें भी करवाया है, प्रैक्टिस शीट में भी प्रोवाइड कराया, अब ये प्रैक्टिस सेशन में भी है, और आप खुद देखिए कि SSC CGL का जो प्रीवियस ईयर पेपर है उसमें भी ये सवाल आया हुआ है। तो ये इंपॉर्टेंट पैटर्न है, इसको आप डिविएशन के तहत सॉल्व करिए। मैं अब आपको डिविएशन के जरिए इसको सॉल्व करना बताता हूं। यहां पर ग्यारह इलेवन नंबर्स है, 11 नंबर्स का जो एवरेज दिया हुआ है ये कितना है तो 56 है। इसमें से बोला फर्स्ट थ्री नंबर जो है, पहले की जो तीन संख्या है इसका एवरेज है 52, जो कि इससे चार कम है, और नेक्स्ट फाइव नंबर्स का जो एवरेज है, नेक्स्ट फाइव नंबर्स का जो एवरेज है कितना है, 60 है। अब आप खुद सोचिए कि यहां से आप 11 नंबर की बात कर रहे हैं, पहले के तीन और अगले पांच यानी आठ नंबर गए, 11 में से आठ गया तो बचे तीन, जो कि होंगे नाइन्थ नंबर, टेंथ नंबर और इलेवेंथ नंबर। नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ नंबर बचा हुआ है। सवाल में क्या दिया हुआ है, सवाल में दिया हुआ है नाइन्थ नंबर जो है वो दस, नाइन्थ और टेंथ नंबर जो है तीन और एक ज्यादा है ग्यारहवें नंबर से। कहने का मतलब नाइन्थ नंबर, टेंथ नंबर और इलेवेंथ नंबर की बात करें तो इसको एक्स लेना होगा। नाइन्थ नंबर इससे तीन ज्यादा है तो ये एक्स प्लस तीन होगा, और टेंथ नंबर जो है वो आपका कितना हो जाएगा, एक्स प्लस एक होगा। ठीक है, डिविएशन कैसे लगाना है, तो डिविएशन में आप एक बात जानते हैं कि अगर आप एक्चुअल एवरेज के अबाउट डिविएशन लें तो नेट डिविएशन जीरो होता है, ये बात आप लोग जानते हैं। ठीक, तो यहां पर अगर मुझे ये तीनों वैल्यूज निकालना है तो इसका मतलब ninth plus tenth plus eleventh का वैल्यू निकालना है तो ये हो जाएगा three x plus four. Actually इसका वैल्यू ये है। अगर ये सारे के सारे का एवरेज 56 है तो मैं ये एज्यूम करता हूं कि सबका वैल्यू 56, 56, 56, 56, 56, सब कुछ 56 होना था। ऐसे कंडीशन में जो आखिरी के तीन नंबर है इसका वैल्यू भी 56 प्लस 56 प्लस 56 होगा, जो कि 3 मल्टीप्लाइड बाय 56 होना चाहिए था। ऐसा होना था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हुआ क्या? हुआ ये कि पहले की जो तीन संख्या है वो यहां पर बावन लेकर चलेगा एवरेज। अब देखिए, सोचिए, समझिएगा, अगर ये बावन लेकर गए मतलब चार कम ले गए, अगर ये चार कम ले गए तो यहां उसका फायदा होगा, इन, इन लोगों को फायदा होगा, क्योंकि यहां पर अगर ये चार कम ले गए जो कि तीन संख्याओं में बटा है तो माइनस चार, मतलब कि माइनस बारह कम ले गए तो यहां पर प्लस का बारह एक्स्ट्रा यहां पर आ जाएगा इन लोग के लिए, आखिरी के तीन लोग के लिए। इसका डिविएशन की हम बात करें तो प्लस का चार है, मतलब ये लोग जो है पांच संख्याएं जो है चार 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 एक्स्ट्रा करके बीस एक्स्ट्रा ले गए, तो इसका नुकसान भी इनको यहां पर लेना होगा जो कि माइनस का बीस है। यहां तक क्लियर हो गई बातें। अब बताइए भाई कि वैल्यू क्या आ रहा है। ये बन गया आपका थ्री एक्स प्लस फोर, ये बन जाएगा थ्री इंटू सिक्स मतलब अट्ठारह, पंद्रह प्लस एक मतलब सोलह, माइनस का आठ मतलब कितना हो गया, वन सिक्सटी हो गया, ठीक, वन सिक्सटी। तो थ्री एक्स का वैल्यू क्या है, वन सिक्सटी माइनस फोर करोगे तो वन फिफ्टी सिक्स आएगा, ठीक, और एक्स का वैल्यू जो आ जाएगा फिफ्टी टू का आ जाएगा, एक्स का वैल्यू फिफ्टी टू आ जाएगा। ये ग्यारहवां नंबर है। नौवें नंबर की बात करें, आपको देखिए एवरेज किसका निकालना है, एवरेज अब निकालने को बोला नौवीं संख्या और ग्यारहवीं संख्या, तो ग्यारहवीं संख्या तो ये है, नौवीं संख्या जो है इससे तीन अधिक है, मतलब ये आपका 55 हो जाएगा। तो सवाल में आपको इन दोनों का एवरेज निकालने को बोल रहा है, यानी 55 प्लस 52 डिवाइडेड बाय 2, यही करने को बोल रहा है, 107 डिवाइडेड बाय 2, जो कि कितना होगा तो 53.5 होगा।
53.5 यानी सी सवाल का सही उत्तर है। देखिए इस सवाल को करने के तरीके बहुत सारे हैं। कुछ लोग ऐसे भी सॉल्व करते होंगे कि 11 मल्टीप्लाइड बाय 56 करने पर सारे के सारे 11 नंबर का वैल्यू सम आ गया, 3 मल्टीप्लाइड बाय 52 करने पर पहले के 3 का सम आ गया, 5 मल्टीप्लाइड बाय 60 करने पर नेक्स्ट वाले जो 5 यानी 8 संख्या का सम आ गया, दोनों को माइनस करेंगे तो यहाँ पर वैल्यू जो आएगा वो यही आएगा जो मैंने यहाँ लिखा है, ठीक है, 160 ही आएगा और ये 160 थ्री एक्स प्लस चार के बराबर है। तो आप चाहे ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, बट ज्यादा जब कैलकुलेशन और थोड़ा यहाँ पर टिपिकल कैलकुलेशन जब आ जाए, हो सकता है यहाँ पर कैलकुलेशन इस तरीके से भी ज्यादा समय ना ले, लेकिन सवाल जो है इसमें अगर, अगर आप टाइम बचाना चाहते हैं तो एकमात्र तरीका है डिविएशन, और डिविएशन को मैंने डिटेल में आपको समझाया है एवरेज की वीडियो में, उसको जरूर देखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ दिया x minus one by x का वैल्यू वन है, एक्स की घात eight plus one by x की घात एट जो है इसका वैल्यू निकालना है। तो x plus one by x वाला फॉर्मेट जो मैंने एल्जेब्रा के पहले ही वीडियो में कवर करके आपको रखवा, रखवाया था, उसमें आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है। बार बार उसका सवाल जो है देखने को मिल रहा है आपके SSC के एग्जाम में। प्रीवियस ईयर सवाल है, मतलब इस वर्ष भी जो आपका अभी एक हफ्ते के अंदर अंदर जो आपका पेपर होना उसमें भी आपको दिखेगा x plus one by x वाला फॉर्मेट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने उसको सबसे पहले वीडियो में ही कवर कराया था। चलिए अब देखिए यहां से सॉल्व करते हैं। यहां पर इसका वैल्यू अगर दिया हुआ है वन, तो आप जानते हैं x square plus one by x square का वैल्यू क्या होता है। इसी शिफ्ट में आप देखेंगे दूसरा सवाल है, वो एक सेवन ट्वेंटी सेवन वाला क्वेश्चन दिखा था। अब ये देखिए सेकंड क्वेश्चन, मतलब अलजेब्रा के तीन सवाल में दो सवाल तो आपका x plus one by x वाला ही आ गया, जो कि पहले वीडियो में हम सीख के रखे हैं, ठीक है। इसका वैल्यू क्या होता है, वन का स्क्वायर प्लस टू होता है, जो कि हो गया थ्री। अब यहां से प्लस का वैल्यू है तो x के घात चार प्लस वन बाय एक्स के घात चार का वैल्यू भी आप लोग जानते हैं, ये होता है थ्री स्क्वायर माइनस का टू। पहली बार अगर माइनस से प्लस में स्क्वायर हो रहा है तो यहाँ वाले का स्क्वायर में प्लस टू होता है, लेकिन प्लस से प्लस में जब जाते हो तो यहाँ वाले स्क्वायर का माइनस टू होता है, मतलब सेवन वैल्यू होगा। एक बार और इसका स्क्वायर करेंगे, x के घात eight plus one by x के घात एट आएगा। ऐसे कंडीशन में सेवन का स्क्वायर होगा और क्योंकि आप प्लस से प्लस में जा रहे हैं तो माइनस का टू होता है, फोर्टी नाइन माइनस टू यानी फोर्टी सेवन जो है सवाल का सही उत्तर है, जो डी ऑप्शन है ये सही है। क्लियर। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है, यहां दिया a train covers 370 kilometres at uniform speed. After running 100 kilometres the train could run at a speed of 5 kilometre per hour less than its normal speeds due to some technical fault. The train got delayed by 36 minutes. What is the normal speed? देखिए भाई सवाल क्या दिया हुआ है कि सवाल में जो ट्रेन है उसको ए से निकलकर बी तक जाना है। सपोज करिए टोटल जो दूरी है वो कितनी है, तीन सौ, थ्री सेवेंटी किलोमीटर की दूरी है, लेकिन यहां जो ट्रेन है ये 100 किलोमीटर तक तो चलती है, मतलब इस पॉइंट तक चलती है 100 किलोमीटर तक। तो 100 किलोमीटर तक चली तो आगे आने वाली जो दूरी है वो कितनी हो जाएगी, आप कहेंगे सर ये तो 270 होना चाहिए क्योंकि ओवरऑल जो डिस्टेंस था ये 370 का था, तो जो बता-, बचा हुआ डिस्टेंस है 270 किलोमीटर। इस 270 किलोमीटर में अगर स्पीड ट्रेन की एस है, ठीक है, तो यहां से जो स्पीड हो जाती है ये S माइनस ऑफ पांच किलोमीटर पर आवर की स्पीड हो जाती है, जिसके वजह से जो ट्रेन पहुंचती है यहां पर 36 मिनट लेट पहुंचती है। कितने मिनट लेट? 36 मिनट लेट पहुंचती है। अब सवाल में दिया हुआ है कि ट्रेन, रेलगाड़ी की सामान्य चाल क्या है, ये आपको बताना है। तो देखिए बहुत सिंपल है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनता है यहां पर, लेकिन आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं बनाना है, आपको यहां ऑप्शन को स्मार्टली चूज करके सॉल्व करना है। इस तरीके का ऑप्शन हम चूज करेंगे कि वैल्यू जो है आपका यहां पर 36 मिनट दे। 36 मिनट का मतलब क्या होता है? 36 मिनट का मतलब होता है 36 डिवाइडेड बाय, अ, 60। अगर मैं इसे 12 से काटूं तो ये बन जाएगा 3/5, ठीक है, घंटे। तो 3/5 आवर आना चाहिए। अब देखिए टाइम क्या होता है? टाइम होता है भाई distance divided by speed, distance divided by speed. तो आप ऐसा ऑप्शन चूज करिए जो कि 270 को काटे भी और कुछ इस तरीके का वैल्यू दे जो कि आपका 3/5 है। इक्वेशन बनाना चाहते हैं तो देखिए यहां पर जो टाइम लगेगा वो हो जाएगा 270 डिवाइडेड बाय एस माइनस का 5 माइनस, नॉर्मल अगर ये चले एस की स्पीड से तो कितना टाइम लगेगा, 270 डिवाइडेड बाय एस, क्योंकि देखिए डिफरेंस ऑफ टाइम जो आएगा वो यहां से ही आएगा, क्योंकि यहां पर इंजन ट्रबल होने की वजह से स्पीड कम हुआ। यहां पर कोई भी डिफरेंस ऑफ टाइम नहीं आएगा, क्योंकि दोनों कंडीशन में जब इसने स्पीड कम कर दिया या नॉर्मल स्पीड में भी जब चल रहा था तो ए से सी में 100 किलोमीटर में स्पीड सेम है, यहां पर टाइम का डिफरेंस नहीं आएगा। टाइम का डिफरेंस जो आएगा वो यहां से आएगा जहां पर स्पीड कम हो गया। इसका वैल्यू कितना दिया है, 3/5 दिया है। तो आप स्मार्टली ऑप्शन को ऐसा चूज करिए जो 3/5 देगा। इसके लिए आप चाहें तो इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर सकते हैं। कैसे वो मैं आपको बता देता हूं। इस 270 को क्या करिए, कॉमन निकाल लीजिए। 270 को हम कॉमन निकाल लेते हैं। कॉमन निकालोगे 270 को, ठीक है, 3 से काटने पर ये वाला जो वैल्यू है 90 बन जाएगा। ये जो 270 है कितना बन जाएगा, 90 बन जाएगा 3 से काटने पर। और यहां जो वैल्यू आ रहा है 1/5 आ रहा है। अब थोड़ा सा और स्मार्टली सोचिए कि यहां पर क्या वैल्यू डालने से 1/5 आएगा। देखिए 50 अगर मैं लूं तो एलसीएम में यहां 45 और 50 आ रहा है, 45 जो इसको काटता है, मतलब आप जरूर इस 45 को तो लेना ही, मतलब 50 वाले वैल्यू को लेना ही। सेकंड आप ट्राई कर सकते हैं इस वाले 45 को भी, क्योंकि यहां 45 आ रहा है जो कि 90 को काटेगा। तो मैं पहले ट्राई कर लेता हूं एक बार इस 50 से। इस 50 से लेने पर ये वाला वैल्यू जो है बन जाएगा 45, 1/45 माइनस 1/50 बनेगा, ठीक है। तो इसका वैल्यू क्या 1/5 आ रहा है, ये चेक कर लेते हैं। तो एलसीएम हो गया भाई 45 मल्टीप्लाइड बाय 50, ऊपर आ जाएगा 50 माइनस ऑफ 45 जो कि आएगा 5, मल्टीप्लाइड बाय यहां पर 90 आएगा, ठीक है। 90 जो है इसको दो बार कटेगा, ठीक है, नब-, 90 जो है इससे दो बार कट जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन होता है, यानी 1/5 वैल्यू आ रहा है। मतलब पहला ही ऑप्शन जो है स्मार्टली इसी तरीके से आपको सवालों को सॉल्व करना है। अगर आप पूरा सॉल्व करने जाएंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा, मिड टर्म स्प्लिट वगैरह करना पड़ेगा, काफी टाइम आपका वेस्ट होगा। बेहतर क्या है कि आप यहां पर ऑप्शंस है तो ऑप्शंस को सिलेक्ट करना है, हमें सॉल्व नहीं करना है सवाल को। ऑप्शन भी पार्ट ऑफ क्वेश्चन है, ये आपको दिया गया है, ऑब्जेक्टिव का यही फायदा होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सिमिलैरिटी वाला जो सवाल है बहुत ही आसान सवाल है और ये बार-बार आपके SSC में पूछा जाता है, ठीक है। तो यहां पर आपको दिया है कि एबीसी का एरिया जो है 13.5 है, डीईएफ का एरिया जो है इतना है। सिमिलैरिटी का सीक्वेंस इंपॉर्टेंट है क्योंकि जहां ABC similar to DEF है तो यहां सीक्वेंस इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर बीसी का वैल्यू इतना है तो आपको ईएफ का वैल्यू निकालना है। तो आप एक बात जानते हैं कि बीसी आपने यहां से लिया तो यहां से आपको ईएफ लेना पड़ेगा। तो आप एक बात बहुत अच्छे से जानते हैं कि ईएफ यहां पर है तो यहां से बीसी आएगा। इसका जो होल स्क्वायर होता है, इसका जो होल स्क्वायर होता है ये ट्रायंगल डीईएफ का area divided by triangle ABC के एरिया के बराबर होगा, क्योंकि यहां पर जो इसकी भुजाएं होते हैं वो अम-, अनुपात में तो होते हैं, लेकिन इस अनुपात का जब वर्ग निकाल लेते हैं वही आपके इन दोनों ट्रायंगल के क्षेत्रफल का अनुपात देता है। यही सिमिलैरिटी के प्रॉपर्टी है। तो इसी के तहत अगर आप ईएफ निकालना चाहते हैं तो ईएफ तो यहां पर आ जाएगा क्योंकि आपके पास बीसी का वैल्यू है 3.15, इसका होल स्क्वायर जो है, डीएफ का एरिया कितना है तो 24 और एबीसी का एरिया कितना है 13.5। अगर मैं दोनों ऊपर नीचे 10 से मल्टीप्लाई कर दूं तो डेसिमल हट जाएगा, ये बन जाएगा भाई 140। 15 से काटने पर ये 9 बार कटेगा और 15 से अगर मैं इस न्यूमरेटर को काटूं तो एक बार कट रहा है 15 से, फिर 90 आ रहा है 16, मतलब कि जो अनुपात है वो है 16 अनुपात 9। और इस स्क्वायर रूट को अगर मैं हटा दूं यहां से तो ये स्क्वायर को हटा दूं तो दूसरे तरफ स्क्वायर रूट होगा, और इसका स्क्वायर रूट का मतलब ये है भाई चार बट्टे तीन, चार बट्टे तीन, ठीक। तो अगर मुझे EF का वैल्यू चाहिए तो इस 3.5 को मुझे दूसरे तरफ भेजना होगा, तो EF का वैल्यू क्या हो जाएगा इसमें मल्टीप्लाइड बाय 3.5, ठीक है। तो अगर मैं यहां पर 3.15, सॉरी 3.15, 3 से काटूं तो बन जाएगा 1.05, ठीक। 4.2 जो है इसका उत्तर हो जाएगा, 4.2 is the correct answer for this question, ठीक है। आशा करता हूं ये आपको अच्छे से समझ में आएगा। और सिमिलैरिटी के ऊपर आधारित प्रश्न, आसान आसान प्रश्न जो है इस शिफ्ट में पूछे गए। पिछले शिफ्ट में सीवीएम थ्योरम और मेनेलास थ्योरम के आधारित प्रश्न था तो काफी अच्छा डिफिकल्टी लेवल था, लेकिन इस शिफ्ट में आप देख रहे हैं तो थोड़ा सा जो है डिफिकल्टी लेवल नीचे रखा है इस शिफ्ट में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है, ट्रिग्नोमेट्री के ऊपर आधारित प्रश्न है। यहां पर 3 tan थीटा बराबर two root three sine theta है। तो tan थीटा क्या होता है आप लोग जानते हैं, tan थीटा होता है sine theta divided by cos theta. ये जो स्टेप अभी मैं कर रहा हूं इसको आप ओरली भी कर सकते हैं, माइंड में ही इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, इसको लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। क्योंकि माइंड में आप अगर कैलकुलेट करेंगे तो साइन थीटा साइन थीटा कट जाएगा। ये जो रूट थ्री है इस थ्री को काट देगा रूट थ्री टाइम्स, तो जो कॉस थीटा है इसको अगर दूसरे तरफ भेज दे तो इसका वैल्यू आ रहा है रूट थ्री बाई टू, मतलब थीटा कितना है तो थीटा है थर्टी डिग्रीज। ये आप लोग जानते हैं वैल्यूज को, ठीक है, क्योंकि जीरो से नब्बे डिग्री के बीच में थीटा का मान निकालना है तो जीरो से नब्बे डिग्री के बीच में cos theta root three by two कहाँ होता है तो थर्टी डिग्री पे होता है। ये हम लोग ने ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा हुआ है।
अब देखिए समझिएगा यहां पर कि वैल्यूज जो है इसको आपको लिखना नहीं एग्जाम में, इस चीज को आप माइंड में ही कैलकुलेट कर सकते हैं, बहुत आसान है ना। साइन थीटा साइन थीटा कट गया, रूट थ्री इसको रूट थ्री को काटेगा रूट थ्री टाइम्स, तो कॉस थीटा दूसरे तरफ जाएगा तो कॉस थीटा का value root three by two है, इसको आप माइंड में कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो थीटा बराबर थर्टी डिग्री आ गया, तो इससे फायदा ये हुआ कि वैल्यू जो निकालना है वो क्या है, two into sine square two theta है, जो कि कितना है थर्टी डिग्री का दुगना साठ degree, minus of three into cos square कितना है, तो कॉस स्क्वायर थ्री थीटा है जो कि नाइनटी डिग्री है। कॉस नब्बे तो जीरो होता है, ये तो जीरो हो गया, और इस two into root three by इसका सिक्सटी डिग्री का वैल्यू होता है रूट थ्री बाय टू, जब स्क्वायर करोगे तो तीन बटे चार आएगा, इसको दो से काट लेते हैं तो बन जाएगा तीन डिवाइडेड बाय दो, तो आंसर जो है वो ए ऑप्शन है। क्लियर है? तो जितना कम आप पेन चलाएंगे उतना ही ज्यादा आपका स्पीड बढ़ेगा, ठीक है। विद इन टेन सेकेंड्स आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप बिना पेन चलाए सॉल्व करें तो माइंड में ही आपको समझ में आ जाएगा कि कॉस नब्बे तो जीरो होता है, डायरेक्टली जो वैल्यू है वो यहां से आएगा, ठीक है। चलिए ट्रिग्नोमेट्री के सवालों को बिना पेन चलाए, ठीक है, अलजेब्रा के questions को बिना पेन चलाए, थोड़ा सा माइंड को वर्क करने दीजिए। जितना ज्यादा आप माइंड को वर्क करेंगे, जितना कम आप पेन चलाएंगे, उतना ही स्पीड आपका बढ़ेगा एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, एंगल सी जो है नब्बे डिग्री है, क्यू मिड पॉइंट है बीसी का, एबी का वैल्यू जो है टेन सेंटीमीटर है, एसी का वैल्यू टू रूट टेन है, तो ए क्यू का वैल्यू क्या है। तो ये ज्योमेट्री के ऊपर प्रश्न है आपका, राइट एंगल ट्रायंगल का प्रश्न है, तो सिंपल सा ही सवाल है। एंगल सी जो है नब्बे डिग्री का दिया हुआ है, एंगल सी जो है ये एंगल सी है नब्बे डिग्री का, तो ए यहां मान लेते हैं, बी यहां मान लेते हैं। एसी का जो वैल्यू है ये टू रूट टेन है और एबी का जो वैल्यू है ये टेन सेंटीमीटर है। अब यहां से आपको ए क्यू का वैल्यू निकालना है, जिसमें क्यू जो है बीसी का मध्य बिंदु है, बीसी का मध्य बिंदु जो है ये क्यू है, इसको आपने इस तरीके से जोड़ दिया। बीसी का मध्य बिंदु होने का, होने का मतलब सीक्यू जितना होगा उतना ही क्यू भी होगा। तो सबसे पहली बात बीसी तो आप निकाल ही सकते हैं ना, पाइथागोरस थ्योरम यूज करके आप बीसी का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो सबसे पहला काम है कि बीसी का वैल्यू निकालें। बीसी का वैल्यू क्या होगा, बीसी का वैल्यू हो जाएगा एसी एबी का स्क्वायर माइनस एसी का स्क्वायर का स्क्वायर रूट, यही होगा। तो एबी का स्क्वायर मतलब hundred minus of two root ten का स्क्वायर, तो रूट टेन हट जाएगा, दस बनेगा, चार बन जाएगा, ये मतलब चालीस। इसका स्क्वायर रूट निकालोगे तो स्क्वायर रूट किसका, साठ का, मतलब फोर इंटू पंद्रह, दो अंडर रूट पंद्रह जो है इसका वैल्यू होगा। तो यहां से लेकर यहां तक की जो लंबाई है ये टू रूट पंद्रह है, ठीक है, two root fifteen. Two root fifteen का मतलब बराबर बराबर होने का मतलब ये भी पंद्रह होगा और ये जो वैल्यू है ये भी रूट पंद्रह होगा, ठीक है। आपको ए क्यू का वैल्यू निकालना है, ए क्यू का वैल्यू आपको निकालना है, तो ए क्यू का वैल्यू क्या होगा। अब एक बार और आप समझिए कि ये ए सी क्यू क्या है, ये भी तो एक राइट एंगल ट्रायंगल ही है जिसमें ए क्यू हाइपोटेन्यूज है, सी क्यू बेस है और यहाँ पर ए सी जो है परपेंडिकुलर है। तो यहां से आप डायरेक्टली ए क्यू का वैल्यू निकाल सकते हैं, टू रूट टेन का स्क्वायर पाइथागोरस थ्योरम के तहत प्लस रूट पंद्रह का स्क्वायर। तो डायरेक्टली दो बार आपको पाइथागोरस थ्योरम लगाना है, उत्तर आपका निकल जाएगा, ठीक। तो बताइए कितना आएगा, ये बन जाएगा आपका चार इंटू दस मतलब चालीस, रूट पंद्रह का स्क्वायर है तो पंद्रह हट जाएगा तो पंद्रह, रूट हट जाएगा तो पंद्रह आएगा, मतलब फिफ्टी फाइव का स्क्वायर रूट इसका आंसर आ रहा है, रूट पचपन, ठीक है। डी सवाल का सही उत्तर है, क्लियर है। चलिए, तो पाइथागोरस थ्योरम के ऊपर आधारित प्रश्न देखने को मिला है इस शिफ्ट में, ठीक है। ज्योमेट्री में हमने कवर किया पाइथागोरस थ्योरम। अगला सवाल देखिए, यहाँ दिया हुआ है radii of two concentric circles are 12 centimeters and 13 centimeters. AB is the diameter of the bigger circle, BD is the tangent to the smaller circle touching at D. Find the length of AD, AD correct to one decimal. देखिए सवाल को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे, पहले तो डायग्राम बनाना होगा। संकेंद्र सर्कल का मतलब कुछ इस तरीके के दो सर्कल्स आपको दिए हुए हैं, ठीक है। अब इसमें बोला गया एबी जो है बड़े वृत्त का व्यास है, तो बड़े वृत्त का व्यास मतलब छोटे वृत्त का भी व्यास होगा, लेकिन सेंटर से पास हो रहा है, तो ए, लेकिन ए जो है वो बड़े वृत्त के यहाँ पर और बी के मतलब कि एक्सट्रीमिटीज रहेगा, ठीक है, लास्ट पॉइंट्स रहेंगे बड़े वृत्त का, तो ए यहाँ पे बी यहाँ पे। दूसरी बात दी है कि यहाँ पर बड़े का रेडियस है तेरह, छोटे का रेडियस है बारह, तो यहाँ अगर मैं इसको सेंटर को ओ मान लूं थोड़ी देर के लिए, तो ओ से लेकर बी तक की लंबाई जो है तेरह होगी और यहाँ पर अंदर वाले की लंबाई जो है ये आपकी बारह होगी। अब दूसरी बात क्या दी हुई है समझना, यहाँ से बीडी टेंजेंट है स्मॉलर सर्कल का, जिसमें डी जो है सर्कल को टच कर रहा है, मतलब समझिएगा यहाँ से अगर मैं बी से एक टेंजेंट बनाऊं छोटे वाले सर्कल को, तो ये वाला जो पॉइंट दिया हुआ है ये पॉइंट आपको डी दिया हुआ है, ठीक है। आपको एडी की लंबाई चाहिए, तो एडी कहाँ है, एडी यहाँ से लेकर यहाँ तक की लंबाई है। बताइए भाई कैसे निकालेंगे, क्या तरीका आप लगाओगे इसको निकालने का। देखिए एक चीज समझ में आता है टेंजेंट देखने पर, अगर मैं यहाँ से सेंटर से डी पॉइंट को जोड़ दूं, सेंटर से डी पॉइंट को जोड़ दूं, तो ये वाला जो एंगल है नब्बे डिग्री का बनेगा, क्योंकि रेडियस जो होता है वो टेंजेंट पर परपेंडिकुलर होता है, तो राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। तो टेंजेंट जो होता है रेडियस के परपेंडिकुलर होता है, इसका फायदा हम उठाने की कोशिश यहां करेंगे। तो हमने यहां पर रेडियस बना दिया जो कि टेंजेंट के परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो अब यहां से कैसे इसको सॉल्व करें, देखिए हमको यह पता है कि बाहर वाला जो रेडियस है ये तेरह है और अंदर वाला जो रेडियस ओडी है ये बारह है, ये तो हमें पता है। अब बारह और तेरह और राइट एंगल देखते साथ आपके दिमाग में क्लिक करेगा पांच बारह तेरह जो कि होता है ट्रिपलेट, पांच बारह तेरह जो कि होता है ट्रिपलेट, जिससे आपका बीडी का जो वैल्यू, बीडी का वैल्यू कितना हो गया, तो बीडी आप कहेंगे सर बीडी तो यहां से आप पांच हो जाएगा, तो बीडी का वैल्यू हमने निकाल दिया फाइव, ठीक है। अब आप समझिएगा कि यहां ओडी का वैल्यू आपके पास है बारह, ओए का वैल्यू जो है यह है तेरह, आपको किसका वैल्यू निकालना है, यहां पर एडी का वैल्यू निकालना है। तो क्या रूल आप लगाएंगे कि एडी का वैल्यू आए, कोसाइन रूल याद करने की कोशिश करिए। मैंने आपको कहा है जब भी दो साइड और एक एंगल आपके पास है वहां कोसाइन रूल लगाकर आप साइड निकाल सकते हैं, लेकिन जब दो एंगल और एक साइड होता है वहां साइन रूल लगता है। यहां पर दो साइड और एक एंगल है ना, ये एंगल को कैसे निकालोगे सोचिए। देखिए इस एंगल को निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर ये वाला एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल जो है 90 डिग्री प्लस थीटा है, ठीक। तो अगर मैं यहां पर साइन थीटा लगाऊं, यहां पर अगर मैं साइन थीटा लगाऊं तो यहां से साइन थीटा का जो वैल्यू आएगा ये साइन थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा? साइन थीटा का वैल्यू हो जाएगा बारह डिवाइडेड बाय तेरह, परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय बेस। और ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है angle A O D, angle A O D क्या है? ये एक्सटीरियर एंगल है, एक्सटीरियर एंगल ट्रायंगल O D B का, ओ डी बी का, तो ये हो जाएगा 90 डिग्री प्लस थीटा। और अगर मैं इस एंगल का कॉस थीटा लूं, कॉस 90 डिग्री प्लस थीटा मैं लूं, तो ये हो जाएगा भाई माइनस का साइन थीटा, क्योंकि कॉस 90 प्लस थीटा का मतलब सेकंड क्वाड्रेंट और ये माइनस साइन थीटा के बराबर होता है, तो कॉस 90 डिग्री प्लस थीटा का वैल्यू कितना है, तो आप कहेंगे सर माइनस बारह बटे तेरह है। तो मेरे पास यहां पर ओ ए का वैल्यू है, मेरे पास यहां पर ओडी का वैल्यू है, और यहां पर जो एंगल बन रहा है बीच में जो कि 90 डिग्री प्लस थीटा इसका कॉस वैल्यू, तो कोसाइन रूल लगा कि नहीं, तो डायरेक्टली आप यहाँ कोसाइन रूल लगा लीजिए, बहुत सिंपल सा सवाल है। एडी का वैल्यू जो होगा, एडी का वैल्यू जो है इसका स्क्वायर जो होता है होता है 12 का स्क्वायर प्लस 13 का स्क्वायर माइनस टू इंटू बारह इंटू तेरह इंटू कॉस ऑफ बीच में जो एंगल बन रहा है एओडी, और कॉस एओडी का वैल्यू माइनस बारह बटे तेरह है, ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल है तो डेफिनेटली नेगेटिव होगा, तो माइनस ऑफ बारह बटे तेरह से यहां पर वैल्यू आ जाएगा। इसका स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा क्योंकि ये एडी है का स्क्वायर है, तो यहां से स्क्वायर रूट ले लेते हैं इसका वैल्यू, ठीक है। तो बताइए 13 और 13 कट गया, 12 का स्क्वायर 144, 13 का स्क्वायर 169, ठीक है, माइनस और माइनस जो है ये प्लस बन जाएगा, two into twelve into twelve मतलब यहां पर 288 आ रहा है, 288 प्लस 144 होता है वो 432 प्लस का आप यहां पर 169 करेंगे तो ये बन जाएगा, देखिए इसमें अगर 61 होता ना, 61 होता तो 500 होता, फिर 100 और आ रहा है 600, मतलब 601 आ रहा है। तो सिंपल सी बात है भाई, ये आपके 576 से 625 के बीच में है, मतलब उत्तर जो होगा ये 24 का स्क्वायर होता है, 25 का स्क्वायर है, तो 24 से 25 के करेक्ट बीच में है, मतलब 24.5 अप्रोक्सीमेटली इसका वैल्यू होगा। तो अच्छा खासा एप्लीकेशन यहाँ पर आपका जो है कोसाइन रूल का हो रहा है, और ये अच्छा लेवल का क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन जो है थोड़ा सा डिफिकल्ट यहाँ पर बना है, हालांकि इतना भी डिफिकल्ट नहीं है कि आप उसको ना बना सके। तो ऐसे questions को आपको सेकंड अटेम्प्ट में करना है, फर्स्ट अटेम्प्ट में ऐसा कोई भी सवाल नहीं छूटना चाहिए जो आपने यहाँ पर सवाल को देखा ही ना हो। उसके बाद आप इस तरीके के प्रश्न को अटैक करेंगे जो कि थोड़ा सा टाइम माँगता है, थोड़ा सा सोचने को माँगता है, ऐसे questions को आप सेकंड अटेम्प्ट में करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ डेटा इंटरप्रिटेशन के सवाल यहां पर दिए हुए हैं। अब सवाल में यहां क्या दिया हुआ है, study the bar graph and solve the questions. Again आप देखेंगे तो इस बार ग्राफ को पढ़ने के लिए फिर से आपको टाइम कंज्यूम होगा, है ना। तो ये SSC ने थोड़ा सा चेंज किया है। पहले पहले जो क्या होता था कि एक डीआई अगर आ गया तो हो सकता है इसके क्वेश्चन जो चार क्वेश्चन है वो आगे पीछे ऑर्डर में रीअरेंज्ड रहेंगे, लेकिन अब, अब क्या हो रहा है कि इसके जो चार क्वेश्चन होता है वो अगर इस शिफ्ट में आया तो अगले शिफ्ट में इसका सेकंड क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो अलग अलग मतलब एक डीआई से एक क्वेश्चन ही आ रहा है आजकल। चलिए नेक्स्ट देखिए, the bar graph shows the represents the data of production of paper in 10 lakh ton. तो ये 10 लाख टन में है।
तीन डिफरेंट कंपनी का है जो कि अट्ठा 2008 से स्टार्ट होकर 2012 तक चल रहा है। एक्स एक्सिस में ईयर है, वाई एक्सिस में प्रोडक्शन इन 10 लाख टन्स दिया हुआ है। Data shown below is only mathematical exercise, they do not represent the exact figures. चलिए ठीक है, अब यहां से सवाल जो दिया हुआ है, what is the company had maximum average production for the given period, which company had the maximum average of production for the given years. तो देखिए यहां पर अगर आप ऑप्शंस को थोड़ा सा स्कैन करें तो एक्स और, अ, अ, जेड के बारे में दिया है, वाई और जेड दोनों का मैक्सिमम है क्या, या वाई का अलग और एक्स का अलग है क्या, इस तरीके से दिया है। देखिए भाई इसको ना सॉल्व करने के लिए आप क्या करिए, आप कंपैरिजन करिए। डायरेक्टली क्या करेंगे, पूरा का पूरा सॉल्व नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे, कंपैरिजन करेंगे और कंपैरिजन के तहत आंसर निकालने की कोशिश करेंगे। क्योंकि यहां पर एक्स और वाई नहीं दिया है, मैं क्या करूंगा, पहले एक्स और वाई का कंपैरिजन करूंगा। इससे फायदा ये होगा कि हमको ये पता चल जाएगा कि एक्स बड़ा कि वाई बड़ा। एक बार आपको एक्स वाई में कंपैरिजन पता चल गया तो अगर ये दोनों में से कोई एक तो बड़ा होगा, ये तो डेफिनेटली है। तो अगर एक्स बड़ा हो गया तो उस कंडीशन में हम जेड को चेक कर लेंगे और वाई बड़ा हो गया तो उस कंडीशन में जेड को चेक कर लेंगे। मतलब दो बार चेक करने पर आपका आंसर निकल जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, पहले एक्स और वाई को कंपेयर कर लेते हैं एक बार। तो एक्स वाई में यदि हम देखें तो यहां पर, यहां पर आप देख पाएंगे कि एक्स छोटा हो गया तो मैं यहां पर माइनस फाइव लिख लेता हूं। यहां पर जो एक्स है ये बड़ा हो गया, पहला वाला एक्स है ब्लू वाला, और अच्छा एक्स और वाई की बात हो रही है ना, एक्स और वाई के कंपैरिजन में हम पहले इसको ब्लू और इसको कंपेयर करेंगे, ठीक है, ब्लू और रेड को। तो ये एक्स जो है इससे प्लस फाइव बढ़ा, यहां पर एक्स जो है प्लस टेन बढ़ा, यहां पर एक्स जो है माइनस टेन छोटा हो गया, यहां पर एक्स जो है इससे प्लस टेन बड़ा हो गया, यहां पर एक्स जो है माइनस टेन छोटा हो गया। मतलब दस प्लस दस माइनस दस कट गया, प्लस दस माइनस दस कट गया, मतलब कि ओवरऑल जो है एक्स बड़ा है, मतलब वाई तो मैक्सिमम नहीं हो सकता, वाई जो है मैक्सिमम नहीं हो सकता, तो ये वाई वाला ऑप्शन गलत, ये वाला ऑप्शन भी गलत। आप दो जगह फंस जाएंगे कि एक्स और जेड दोनों के दोनों मैक्सिमम है कि केवल एक्स मैक्सिमम है। तो अब सेकंड कंपैरिजन होगा जिसमें हम पहले एक्स को और जेड को कंपेयर करेंगे, ठीक है। एक्स और जेड दोनों को एक बार कंपेयर कर लेते हैं, मतलब पहला वाला एक्स है ब्लू वाला और जेड जो है आखिरी वाला है। इन दोनों को अगर कंपेयर करें तो एक्स जो है माइनस का पांच छोटा हो गया, इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो एक्स जो है प्लस का पांच आगे हो गया, ठीक। इसमें अगर आप देखेंगे तो एक्स जो है माइनस ट्वेंटी हो गया, इसमें हम देखेंगे तो एक्स जो है प्लस का पंद्रह हो गया, ज्यादा हो गया। इसमें यदि हम देखेंगे तो एक्स प्लस का फाइव हो गया। तो अब अगर आप कंपेयर करें तो क्लियरली समझ में आ रहा है दोनों बराबर ही है, प्लस का पांच माइनस का पांच कट गया, प्लस का पंद्रह प्लस प्लस का पांच, एक्स जो आगे है बीस हो गया और ये माइनस का बीस है, मतलब ये दो जो है नेट डिफरेंस जो है एक्स और जेड का टोटल में डिफरेंस जो है वो जीरो है। तो एवरेज भी तो सेम रहेगा, क्योंकि एवरेज क्या होता है, सम डिवाइडेड बाय नंबर, तो सम में दोनों सेम है तो एवरेज भी दोनों का सेम रहेगा। मतलब यहां पर एक्स और जेड दोनों के दोनों मैक्सिमम है, क्योंकि एक्स ऑलरेडी वाई से ज्यादा था तो जेड भी उससे ज्यादा ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि एक्स और जेड बराबर है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर दिया हुआ है, आपके स्क्रीन के ऊपर है, दिया हुआ है three sec theta plus four cos theta minus of four root three का वैल्यू क्या होगा, इज इक्वल टू जीरो है तो थीटा का वैल्यू क्या होगा। थोड़ा सा सोचना इसको, पूरा सवाल सॉल्व करने के पहले थोड़ा सा सोचना। ये जो इरेशनल नंबर होता है ना रूट थ्री, ये सबसे बड़ा क्लू होता है कि थीटा को क्या लिया जाए, क्योंकि अगर आप यहां देखें तो आप कॉस थीटा की बात कर रहे हैं और आप सेक थीटा की बात कर रहे हैं, दोनों में आप जानते हैं कि जब theta is equal to thirty degree होगा, ऐसे कंडीशन में कॉस थीटा का value root three by two होता है, सेक थीटा का value two by root three होता है। अगर मैं इस वैल्यूज को यहां पर डाल दूं, ठीक है, तो थ्री इंटू सेक थीटा है तो थ्री इंटू इतना मल्टीप्लाई करोगे तो टू रूट थ्री होगा ये वैल्यू, और फोर कॉस थीटा तो चार इससे मल्टीप्लाई करोगे तो दो कट जाएगा तो टू रूट थ्री इसका भी वैल्यू होगा, माइनस का फोर रूट थ्री, ठीक है, ये भी चार रूट थ्री, चार root three equal to zero आ रहा है, सेटिस्फाई हो गया, मतलब थीटा बराबर क्या होगा, थर्टी डिग्री होगा। ये सारी tricks हमने ट्रिग्नोमेट्री के वीडियोस में सीखा है। इरेशनल नंबर जो होता है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ये आपको क्लू बताता है कि आप यहां पर थीटा का वैल्यू क्या लेंगे, ठीक है, तो थर्टी डिग्री इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखें यहां पर तो दिया हुआ है tan 45 degree minus alpha divided by cot 45 degree plus alpha minus cos 19 degree sine 71 degree bracket close bracket open sec 19 into cosec 71 divided by tan 12 tan 24 tan 66 और tan 78 degrees. तो यहां पर अलग-अलग कॉन्सेप्ट यूज होगा। सबसे पहली बात जो चीजें आपको यहां यूज करनी है वो ये है कि tan theta जो होता है ये होता है cot 90 degree minus theta, ये हम लोग जानते हैं। दूसरा बात हम ये जानते हैं कि tan alpha into tan beta, ठीक है, ये इक्वल टू वन होता है जब alpha plus beta is equal to 90 degree होता है, ठीक। सिमिलरली सेक और कॉस और साइन जो है आ-, आपस में चेंज हो जाता है 90 डिग्री पर, मतलब कि जो साइन थीटा है ये होता है कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा, और यहां पर जो सेक थीटा है ये होता है कोसेक 90 डिग्री माइनस थीटा, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमने देखा है पहले और उसी के ऊपर आधारित डायरेक्ट प्रश्न यहां पर दिया हुआ है। अगर आप देखें इसको सॉल्व करेंगे, अगर यहां पर ये ना-, 45 डिग्री माइनस ऑफ इतना है तो tan 45 degree minus alpha ठीक था, इसको आप क्या लिख सकते हैं, tan of 90 degree minus of 45 degree plus alpha, ऐसा लिख सकते हैं। ब्रैकेट ओपन करेंगे तो क्या होगा, 45 डिग्री आ जाएगा माइनस में और ये माइनस अल्फा बन जाएगा। मतलब ये जो नीचे वैल्यू दिया है ये कुछ और नहीं है, ये बस इतना ही है कि डायरेक्टली आपका वैल्यू दिया है 45 degree tan of 45 degree minus alpha, मतलब ये ऊपर नीचे कट जाएगा, इसका वैल्यू जो है 1 है माइनस। आगे हम बढ़े तो देखिए 71 डिग्री, इस 71 डिग्री को क्या लिखा जा सकता है, कॉस 19 डिग्री लिखा जा सकता है। तो ये माइनस में क्या है, तो कॉस 19 डिग्री है, 2 कॉस 19 डिग्री। और ये जो कोसेक है 71, इसको आप लिख सकते हैं सेक 19 डिग्री, तो ये क्या है, तो 2 सेक 19 डिग्री है।
नीचे यदि आप देखें तो 12 डिग्री प्लस 78 डिग्री होता है कितना, 90 डिग्री होता है, इन दोनों का वैल्यू जो है 1 हो जाएगा। 24 डिग्री प्लस 66 डिग्री, इसको जोड़ने पर भी 90 डिग्री बनता है, तो ऐसे कंडीशन में इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन भी 1 होगा, मतलब नीचे 1 है। सेक जो होता है और, और कॉस जो होता है एक दूसरे के व्युत्क्रम होते हैं, तो कॉस 19 कुछ और नहीं है, 1 बाय सेक 19 है, मतलब ये सेक 19 और कॉस 19 कट जाएगा, मतलब माइनस का 4 आ रहा है, 1 माइनस का 4 डिवाइडेड बाय 1 है तो 1 माइनस 4 होगा, माइनस 3 जो है इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो अगेन मैंने सारी चीजें लिख के बताई, लेकिन बहुत लोग ऐसे होते हैं जो इसको देखकर माइंड में चीजों को कैलकुलेट कर सकते हैं और ये संभव है। तो आप पेन चलाने के पहले 10 सेकेंड 15 सेकेंड तक सोचिए, माइंड में जितनी चीजें कैलकुलेट हो गई उतनी चीजें कैलकुलेट करिए। जैसे देखते साथ समझ में आ रहा है कि tan 45 माइनस अल्फा है, तो यहां पर cot 45 प्लस अल्फा है, ये एक्चुअली tan 45 माइनस अल्फा ही है, तो दोनों कट के यहां पर 1 आएगा, इसको आप माइंड में कैलकुलेट कर लीजिए। इन दोनों को जोड़ेंगे तो देखिए ये क्या है, कॉस 19 है, तो 2 कॉस 19 हो गया, तो आप इसको माइंड में रखिए। सेक 19 है और कोसेक 19 है, कोसेक 71 है जो कि सेक 19 होता है, तो ये 2 कोसेक 19 होगा, इसको माइंड में रखिए। और सेक 19 कोसेक 19 का वैल्यू 1 होता है, तो यहां पर 4 आएगा। ऊपर से ये जो है डिनोमिनेटर 1 बन गया, मतलब 1 माइनस फोर इक्वल टू माइनस थ्री। इतना आप जो है सारी चीजों को आप माइंड में कैलकुलेट करने की कोशिश करिए तो आपका जो है उत्तर फटाफट निकलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है, अगेन डीआई के ऊपर आधारित प्रश्न है। The following table shows day wise number of seats occupied in different classes of train. Numbers in the bracket represent the total seats available in the particular class. तो देखिए यहां पर मंडे से लेकर फ्राइडे तक डे दिया है और यहां पर दिया हुआ है कि कौन सा टिकट है, ये सेकंड क्लास नॉन एसी का 900 टिकट अवेलेबल है। तो ब्रैकेट में जो चीजें दी है इतने अवेलेबल दिखा रही है, लेकिन ऑक्यूपाइड जो है वो नीचे है। तो 900 में से 850 ऑक्यूपाइड था मंडे को, 500 में से 460 जो ऑक्यूपाइड था फर्स्ट क्लास नॉन एसी का, और एसी थ्री टायर में 500 सीट थे जिसमें से 480 जो है ऑक्यूपाइड थे। इस तरीके से आपको रीड करना है डेटा को। तो ये ऑक्यूपाइड मतलब कि ये अवेलेबल टिकट बता रहा है, नीचे वाला जो डेटा है ऑक्यूपाइड है वो भी कौन से दिन, दिन ऑक्यूपाइड है, मंडे टू फ्राइडे दिया हुआ है, ठीक है। How many seats remained vacant, सवाल यहां पर क्या पूछ रहा है, how many seats remained vacant taking all the days together for non AC classes. तो नॉन एसी क्लासेस में, ठीक है, टोटल कितने सीट्स जो है वो खाली रहेगा ये आपको निकालना है। तो नॉन एसी में आपको यहां दिखाई दे रहा है, नॉन एसी यहां दिखाई दे रहा है, इसको आपको नहीं लेना है, एसी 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 खाली कितने हैं बताने हैं और सारे के सारे दिन मिलाकर आपको बताना है खाली कितने हैं, ठीक है। तो अगर हम देखें इसको, यहां पर 50 खाली है, इन दोनों का डिफरेंस कितना है 50 का, तो 50 खाली होंगे। इन दोनों का डिफरेंस कितना है 40 का, तो यहां 50 और 40 मतलब 90 खाली है यहां पर, ठीक।
मंडे की बात करें तो इसमें देखें तो 900 में से इसको माइनस करोगे 60 आएगा, 500 में से 400 को माइनस करोगे 100 आएगा, मतलब टोटल 160 खाली है यहां पर ट्यूसडे को। यहां देखें तो 70 का डिफरेंस, यहां देखें तो 110 का डिफरेंस, तो 70 प्लस 110 180 आ गया यहां पर टोटल। यहां देखें तो 110 का डिफरेंस, यहां 20 का डिफरेंस, तो 110 प्लस 20 हो गया 130, ठीक है। यहां पे 60 का डिफरेंस, यहां 30 का डिफरेंस, तो यहां 90 आ गया। तो बताइए भाई टोटल वेकेंट जो नॉन एसी वाले हैं वो 90 प्लस इतना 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 यहां पर दिया हुआ है, इसका वैल्यू आप लोग टोटल करके निकाल सकते हैं कितना आएगा, बताइए कितना आएगा। देखिए अगर इस 90 को जोड़ दो इस 90 के साथ तो 180 बन गया, 180 को 180 में जोड़ोगे 360 आ जाएगा, 360। इस 160 को और 130 को जोड़ दें तो बन जाएगा 290, दोनों को जोड़ दे तो यहां पर आ जाएगा 15 और बन जाएगा 650, 650, ठीक है। तो 650 मतलब बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है यहां तक बात समझ में आ गई इस सवाल को कैसे सॉल्व करना है। एक आखिरी प्रश्न 25वें नंबर का सवाल देखते हैं। इस सवाल को देखते साथ आपको समझ में आ रहा होगा कहीं तो देखा हुआ है, ठीक है। तो पार्ट वन वीडियो में अगर हम देखेंगे तो इस डीआई के ऊपर आधारित एक प्रश्न था। अब देखिए उसी डीआई का एक क्वेश्चन जो है इस शिफ्ट में दिया हुआ है। तो SSC का यही अब पैटर्न चल रहा है लेटेस्ट कि एक डीआई से एक सवाल और अलग-अलग शिफ्ट में जो है डीआई का सवाल दे रहा है। तो बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होता डीआई, लेकिन थोड़ा सा आपको जो है रीड करने में टाइम जरूर मांगता है। चलिए इस सवाल में देखिए क्या दिया। Table shows the different number of boys enrolled, boys and girls enrolled in different streams in school for 5 years. तो 2012 से 20 तक के अलग-अलग वर्षों में अलग-अलग स्ट्रीम में कितने बॉयज कितने गर्ल्स ने यहां पर इसमें एनरोल किया था दिया हुआ है। Number of boys in science stream निकालना क्या है हमें, number of boys in science stream in 12 and 16 taken together. तो साइंस स्ट्रीम में, साइंस स्ट्रीम में बॉयज 12 और 16 का टेकन टुगेदर, तो 12 में 35, अच्छा ये गर्ल्स है, 12 में 40 और 16 में यहां पर 38 बॉयज है। Is what percent of the number of girls, is what percent of the number of girls for all the years from commerce stream. तो टोटल गर्ल्स जो है कॉमर्स स्ट्रीम में इसका कितना परसेंटेज है, ठीक है, परसेंटेज है निकालना है, ठीक है, इज व्हाट परसेंट, तो डायरेक्टली इसका टोटल करके इसको बांटना होगा। तो आइए सॉल्व करते हैं, इसको टोटल कर लेते हैं। देखिए अगर टोटल करने जाएंगे तो दो प्लस आठ यहां पर दस हो गया, पांच प्लस ये वाला चार प्लस एक भी पांच हो गया, मतलब दस प्लस दस बीस हो गया। तो जीरो यहां पर आ जाएगा, दो कैरी फॉरवर्ड है, ठीक है, टू कैरी फॉरवर्ड है, इसको जोड़ेंगे तो दो को अगर एक यहां एक यहां भेज दूं तो ये भी चार ये भी चार बन गया, चार प्लस चार प्लस चार प्लस चार प्लस चार, पांच बार चार मतलब बीस आ गया। तो दो सौ यहां पर गर्ल्स है कॉमर्स में टोटल।
इसका परसेंट मान निकालना है, ठीक है, किसका, कि बॉयज जो साइंस स्ट्रीम में 2012 में 2016 में टोटल, तो कितने हैं भाई बताइए। इन दोनों का अगर हम जोड़ दें तो 40 यहाँ पे और यहाँ पर 38, तो 78 है यहाँ। तो दो जीरो यहां से कट गए, इसको अगर दो से काटेंगे तो कितना आएगा, 39 आएगा, तो 39% जो है सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। चलिए अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। आप एक चीज ऑब्जर्व करेंगे तो पहला वाला जो मैंने शिफ्ट आपके साथ डिस्कस किया वो थोड़ा सा मॉडरेट टू डिफिकल्ट questions थे। इवन जो ज्योमेट्री के questions थे कुछ डिफिकल्ट डिफिकल्ट questions थे, इसमें भी कुछ डिफिकल्ट questions हैं, लेकिन ज्यादातर questions इस शिफ्ट में आसान है, ठीक है। तो एक चीज आप ध्यान रखना कि आप कभी भी डीमोटिवेट मत होना। सवाल जब आप सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन पेपर जब आपके सामने होगा, हो सकता है एक दो सवाल आपसे सॉल्व ना हो। देखिए मैंने ऐसे बच्चे देखे हैं, ठीक है, जो कि 140 150 के रेंज में रहते थे, ठीक है, 140 से 150 के रेंज में रहते थे, लेकिन उनका कट ऑफ क्लियर नहीं होता था। कुछ ऐसे बच्चे होते थे जो 115 से 120 के रेंज में रहते थे और इनका कट ऑफ जो है वो क्लियर हो जाता था। तो अगर आप यहाँ पर डिफिकल्ट शिफ्ट में हैं तो आपको घबराना नहीं है। अगर डिफिकल्ट है आपके लिए तो सबके लिए डिफिकल्ट है। आपने जितनी तैयारी की है उससे बेहतर तैयारी किसी ने नहीं किया, आपको अपने आप के ऊपर भरोसा रखना है, ठीक है। इन्हीं कुछ बातों के साथ अब मैं यहाँ पर इस वीडियो को रोकता हूँ। SSC CGL का एग्जाम के लिए हार्डली एक हफ्ता बचा हुआ है, अच्छे से प्रिपरेशन करिए। ऑल द बेस्ट आप सभी लोग को जिनका भी SSC CGL का पेपर है। नेक्स्ट वीक में मैं अब दो मॉडल पेपर आपके साथ डिस्कस करूंगा SSC CHSL का, फिर कुछ ऐसे भी questions जो हमने क्रिएट किए आने वाले प्रैक्टिस सेशंस में डिस्कस होगा। थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।